रुणा निधान की, तागी उपद कमल मनावूं, जासु क्रपा निर मलमत पावूं। मावीर विनव वहनुमाना, राम जासु जसु आप वक्हान। रनव उपवन कुमार, अनवन पावक व्यान घन। जासुर्दे आगार, पसही रामु सरचाप धरिं। उन्द इन्दु समधे, उमार मन करुणा अयन। जाय दीन परने, करभुक्रपा मर्दन मयन। मंगल मूरती मारुती नानन। अधल्या मंगल मुलने घन्ला, सखण। अधल्या मंगल, ठूल्या निकंदां। हवंतणा इसांगहित अधकारी आवन पर नय संतन ही तकारी इंदया मिराजत परह वत मिहारी इंदया मिराजत तरह वत मिहारी आत प्ता गुणा नपत सालद आत पिता गुणा पंदिशारद जिवा समेत साम भखवादा जिवा समीत साम सुप्रार तरन कमल वां मत्वटाय। तरन कमल वंताओं सबताओ तिहो दाम अगर देयनिवाओ जिवा समीत से तिहाओं देयनिवादा जए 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 हनु मानेक स्पाइं जए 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 हनु मानेक स्पाइं आपातर उटर्थे पग्रदावी आपातर उदिद्थे पग्रिदावी आत्मा उराम अलगन वेदे ये तु लजी के खरम सने पिर लजी के खरम सने जे राम जे राम जे जे राम को संद्या के प्यारे के राम तर्श रंध राज दुलाए राम अनन्न जन्न भगवाने की रहो सभी लोग खड़े हो जाएं और मुख्य जमान स्री द्वार का प्षाद जी सपतनी स्री मति मेवा देवी जो यजमान पतपर पिराजित हैं उनके साथ मिलकर की बागवत जी मरज गामायन जी की आज चतुर्ट दिवस की रुक में मंगलार्ती का गायन करेंगे आप सुध्धा की साथ जुन गुनाते हैं आरति स्रीरा मायन जी की रतिकलितर ललत सी आपी आरति स्रीरा मायन जी की हावत बहाद दितमों नारत वालवी बहादे यानक विशारत सुकसान कारे सेस्वार उशारत बरने कावन सुतर दितमी की आनक शीरा मायन दितमी कावत बेव पुरान कास्त चाहु साथ पस्तव दन दन को दस्त मुदरन सहन दन सार। दन को सेड् je को द दन को दन सार कावन सार सैसर बतीति दितमी की आनक शीरा मायन दितमी कर दो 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 तेखें दोलस्तिकी आरतिशिया मायनतिकी कीवत दिकर्तव ललिन्दसिया मैनतिकी आरतिशिया जिये नजियमय जंत देवास्थानि धर्मान प्रतमान्याशन्ना तेहनाखं महिमानाह सचंत यत्रपूरवे शाध्याह संत देवाहा श्रीप्राण पृषोत्तमाय नमाहा मंत्रवुष्पांजलिं समर्पयामी अल्रागविंद्र शर्कारी की जये पालिक्रिष्ण लाल की जये जये श्तिराधेश्या सभी लोग अपना अपना स्थान लेलें और सभी कता प्रेमी अपने अपने ग्रह कारियों से निब्रत्व करके सभी लोग अपने अपने ग्रह कारियों आल प्रगाम देते हुए कथा इस तले मैं पदार है उसे पूर मन और रुवानी को पविश्ट करेंगे प्रभु की मेरे रागाव की नित इस्टिती का गायन करते हुए आव बड़े भाव के साथ गुन आते हैं मिश्रीरां चंजर毕प्ढल वजु मान हरन वहय कारोगं नवादान्यो चनकान्यो भखर तन्यवाद भखर फचारोध। कंबर पहनदिक आवित चाविनाव नीला नीराद सुन्दार्प। पटपीत आणः तरित तर्शुचि सुचि नौमि जनक सुपाविन। अजुदीनवाद दिनेश आणः नेट वंसानिकंदान्यो भखर फचारोध। अजुदीनवाद भखर फचारोध। अजुदीनवाद भखर फचारोध। सिरमो कुटको नलतिलक चारोध। अजुदीनवाद भखर फचारोध। इंदी बदते तुलसी दास संकर जेसा मुनी मान रंजनं। अजुदीनवाद भखर फचारोध। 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 शिरा खुपिय्ड ऑा हो कि आसमुद् कई शिरा खुपियो खुला चानि गोरिय कुल सयWind हर सुन जाई कही मन्चुल मंगल बूल वाम अंद परकन लगे सियावर राम चंद्र जिकी जये पवन सुत हनुमान जिकी जये बोलो वाई शव शंतन की महात्मा तुलसे दास महराज की खानुमन तलाल की ज्यान सादना गुरुदा मास्रम की जये हो जट्कारी धाम की जये जये स्री लागे शाम बोलो जये स्री लाम सभी शंतों को भक्तों को जये स्री शीता राम जी की आदर्ण ये पूजनी लोगों को वन्नन करते हुए अपने अपने पित्र देव बग्व महराज को प्रणाम करते हुए अपने अपने इष्ट देव को सभी देवी देवताओं को प्रणाम करते हुए मास्रीत लाग को प्रणाम करते हुए को देवी उनको बंदन करते हुए चत्र दिरुष्का ज्यानशत्र प्रारम करते हैं ज्यानशभा लगनी का समय हो गया है भवान भूली नात गोरा को राम कथा रश्पान करा रहे हैं कहे ही गोरा कल की सत्र में आपने परमात्मा स्री राम के अवतरण की कथा का रश्पान किया नौमी तिथी में भवान स्री राघव का अवतरण हुआ अगली तिथी में दसमी तिथी में पुखिनक छत्र में प्रभात का अलिन भीला चार वजे की समय में माराज भरजी का मा कीके की महल में जन्म हुआ और दसमी तिथी की संध्या की समय आसली शन अच्छत्र में मा सुनित्रा की अंगन में दो पुत्रों का अवतरण हुआ चार पुत्रों राजा दस्षत बड़ी प्रशन है महराज कल आपने सुना गोरा परमानंद पूरमन राजा परमानंद में डूब गए हैं राजा दस्षत उसकी उनकी खुशी का क्या ठिकाना आप शवी देवता प्रशन हैं पर एक देवता एक देव उदास हैं और रो रहे हैं वो कोन हैं बोली वो है चंद्रमा हैं ऐसा बताते हैं बाबा तुलशी ने मानस में लिखा है एक महीनी का दिन हो गया राम जनूत सब जो मनाया तो एक महीनी का दिन हो गया माश देवसकर देवसभा मर मना जाना कोई रत समीत रही था कि उनिशा कवन विद होई रात्री नहीं हुई एक महीनी तक अब इसका भाव आप ये भी निकाल सकते हैं अयोद्यावासी राम जन्म की उतसम में इतने डूब गए उनको यहीं नहीं पता लग रहा कि कब दिन हो गया कब रात हो गई कब रात हो गई कब दिन हो गया ऐसा लगा ऐसा क्रम ये चलता रहा एक महीने तक भगवान सिर्णाम ने चंद्रमा की तरफ दिखा कहा चंद्रमा जी आप बड़े उदास हो रहे हो क्या मेले आने से आपको दुख हो रहा है बोले नहीं महराज बुरिक्यों उदास हो क्यों रो रहे हूं सब देवता खुशी मना रहे हैं महराज मुझे आपका दर्सन नहीं हो रहा है निशा कवन विद होई अब मुझे तो आपका दर्सन जब होगा जब मेरी निकलने की वारी आएगी रात्री हो नहीं रही है तो मुझे तुम्हारा दर्सन नहीं हो रहा ये सूर अस्ता चल बोनी जा रहा है भगवान राम बोले चंता मत करो तुम्हारा नाम चंद्र है और मेरा नाम राम है आपकी नाम को अपने साथ मैं एड कर लेता हूँ नाम हो जाएगा राम चंद्र लेकिन चंद्र मा फिर भी रोने से शान्त नहीं हुए फिर भगवान राम ने कहा क्यों क्या हुआ महराज त्रप्ति नहीं हुए ऐसे बहका रहे हूँ आप मिठाई की गूली दे रहे हूँ जैसे बालक को वेका देते हैं बोले फिर बोले तो जाओ अगली वार में मैं अफ्तार लूँगा तो तुमारे वंस में ही अफ्तार लूँगा और जिसमें मेरा अफ्तार होगा उस समय सारा संसार सो रहा होगा केवल तुम जगरे होंगे और वश्देव और देव की जग रहे हुँए इसलिए परमात्मा स्री राम का अफतार फिर चंदरा कर दस भाह अगली बार में तेरे बाशक में चंदरा की ने कर दोंगा आप चोरी करते तो सोभा नहीं देते अरे आप चोरी करोगे पूले हाँ काई की चोरी करी माराच पूले मैंने रामलाला के दरसन की चोरी करी अच्छा है माराच कैसे चोरी करी मानस में गुष्ष्वामी जी चौपाई लिखते हैं आउगनू उनाते हैं जाओ एक तरह निर जोई सुनि एर जाते दड़ मत तोई सुनि एर जाते दड़ मत तोई काद भुसोर में संदा मदो मन जरू पला नै नही तो ओ जरू पला नै नही तो ओ जरू पला नई नही तो आपड़ो प्रिया राम लाला के दर्सन की चोरी करी पुले हाँ बुले क्यों बुले मैं चोरी से राम लाला का दर्सन करने के लिए गया मा पारतिन का स्वामी अकेले गए बुले ना अकेले चोरी करने में आनन्द नहीं आवे दो हों तो ठीक रहे अगेले तो भाई भजन करने में ज्याने लगाना हो प्रभू का अकेला होना चाहिए किर्थन करना हो तो दो होने चाहिए सत्सं करना हो अनेक होने चाहिए और ट्योः करें तो दो तूँ हो पुले को और शू ने संग मान जो यू जहा नहीं नहीं तो काग उश्ण जी को साथ लिया और हम दोनों सर्यू के किनारी जाकर के बैठ गए अब पारवे दिन का महारज कैसे कैसे चूरी करी थोड़ा बताओ रहस बताओ वहले हम दोनों सर्यू के किनारी जाकर के बैठ गए इधर राम जी ने रोना प्रारूम कर दिया अब आयोध्या में एक चल्चा हो रही थी अरे कोई नजर उतारना जानता है किया मा कोशिल्या ने सुचा आहा लाला रो रहा है सायद नजर लग गई यह नजर लग जाती है बालत यह पक्की वाद था रोने से भगवान शांत नहीं हो रहे हैं अब पूरी आयोध्या में वह बाद थेल गए अब सर्यू के किनारी यह बैठे हैं किसी ने आकर के कहा अरे कोई बालक की नजर उतारना जानता है क्या लाला को नजर लग गई है बस हमने ये कानों से ये सब्द सुन लिए सो हम दोनों ही राज महल के लिए चल दिये अब किसी ने रास्ते में गा बाबा तुम बालक की नजर उतारना जानते हैं क्या बोले हाँ हाँ कुछ जाने है चलो बाबा हमको राज घराने में राज महल में प्रिवेश मिल गया बहाने से नहीं तो हमको कौन घुशने देता मैंने रामला लागा दर्सन किया और बस राम जी रोने से बंद हो गए और राम जी तो रोने से बंद हो गए रामला लागा दर्सन करने के बाद में मेरी आँखों से श्रुदारा बहने लगे लेकिन वह आँसों की दारा नहीं थी और वो तो बक्ति के आँसों की दारा थे आँखों में कथा सुनते सुनते आँसों आजाना ये बक्ति की आँसों है कथा सुनाते सुनाते आँखों में आँसों आजाए समझ लेना ये बक्ति की आँसों है मा कौशलिया ने मेरी तरफ दिखा कहा अरे कितने अच्छे सादू बाबा है मेरे लाला का रोना स्वेम ने ले लिया है मैंने कहा मा कौशलिया से मा अपने लाला को मेरी गोदे में दे दू यदि तुम ने अपने बेटा को मेरी गोदे में दे दिया तो मैं तुमको पक्का बता रहुँगे तुम्हारा लाला कभी जीवन में नहीं रोएगा कभी नहीं रोएगा बस माकोशलीया ने तुवंत Prime राम लला को मेरी हुदी में दे दिया और जैसे मेरी हुदी में आई तो मैं राम लला का जीवर के दर्सन करने लगा अब काग रुषणनद जी मेरे साथ गए थी मैं उस समय गुरू जी मना हुआ था, वह रोजा को मेरे चेला नहीं हुए थै नाट कर रहे थे हिंए घवान भोले नाट गोरा को ये कता सुना रहे तो काग विश्ण जी ने कहा गुरू जी मैंना रह जाओं तो मैंने कहा ऐसा करो चेला जी मैं तो मुख की तरफ से दर्सन कर रहा हूं तुम इनके चरण पकड़ लू तो काग विश्ण जी ने चरण पकड़ लिया बड़ी खुशी का अफसर था गोरा यह राम लला की दर्सन की मैंने चोरी की बोले फिर क्या हूँ हमारा जागे तुम दर्सन करके फिर बापिस आगे अरे नहीं कोशल्या अरे पारवती कोशल्या माने कहा बावा तुम कछू जो तिसके बारे में जानो बोले हां डिप्लोमा कर रखा है तो बाबा देखो मेरे इस बीटा की बहुश्के वाले में बताओ तो मैंने बस राम लला की हस्तर एकादे की वरेनन करनी लगा और मैंने बहुश्क बताते का मा तुम्हारा यह बालक बहुत अच्छा शुलक्षण बार हैं यह तो साक्षात्पकार में नारेन की समान गुर्वान हैं और कहा मा जब ये कुमारा वस्तार को प्राप्त होंगे बड़े होंगे तो एक महत्मा आएंगे और इनको अपने साथ ले जाएंगे बस ये सुनते ही मा को शिल्या की आँखें बनाई रोने लगी अरे बाबा ये क्या कह रहे हूं मैंने का मा गवड़ाओ मत महत्मा की साथ जाएंगे तुमारी ये पुत्रों और एक अदुतिय करन्या की साथ बिवा करके लाएंगे अब बिवा की बाद सुनी तो मा कोशल्या खुस हो गई मा ने का बाबा एक बात और बताओ बुले क्या बुले मेरा यह बिटा राम बिटा लाला अयुद्या की गद्धी पर भी बैठेगा या नहीं बैठेगा अभी राज की रेखा निकली नहीं है मैंने वो बर्नवास की बात छपा ली मैंने का अभी राज गति पर वैठने की रेखा अभी उजागर नहीं हूई है निकली नहीं है अब मान प्रशन नोकर कि मुझे दक्षणा देनी लगी और मैंने दक्षणा ले ली अरे दक्षणा तो लेनी थी नाटक चल रहा था जो थी वने हैं पंडी जी वने हैं गुरू जी वने तो दक्षणा तो लेनी थी दक्षणा नहीं लेता तू बेद खुल जाता फिर मैं कैलास परवत पर लोट गए आया और काग उश्ण जी बोले बावा मैं तो भी यही रहूँगा और मैं नील गिरी कुछ छोड़ करके नहीं जाऊँगा फिर मैं तो राम जी के साथ ही खेलूँगा राम जी काग उश्ण जी के साथ खेला करते थे कोवा की साथ आगे कथा हो रा थी वड़ी संदर आंगन में कोवा आ जाता है उसके साथ राम जी केुछ थैंए काग उश्ण जी के साथ संद कहते हैं एक बार जब राम जी थोड़ी से बड़े हो गए थे तो संकर भगवान के मन में फिर राम जी के दर्शन के इक्षा जागी हनुआन जी को साथ ले लिया और मदारी का रूपाना लिया आपने दिखा हुगा गाओंगाओं में आते हैं नमदारी बंदर नचाने के लिए हनुआन जी को साथ ली जा नहीं पैसमें रहता ही रहता है तो तंब रूपजाते जा रहे और हनुआन जी साथ ले रखे बोलो जैस्छी राम आज आयोध्या की गलियों में नाच जोगी मतवाला अरे महराद चलो गुनों ना लेते हैं थोड़ा सा बड़ा प्यारा वजन है आज आयोध्या की गलियों में नाच जोगी मतवाला आज आयो ठाथी सलियों ही दूमे जोगी हत्वाला अलक निरंजन अड़ा पहारी देखुदा दस रख लाला अलक निरंजन अड़ा पहारी देखुदा दस रख लाला आज आयो ठाथी गल्यों ही नाचे जोगी हत्वाला हलक निरंदन कर आपकारी देखना भाहत लाला हलक निरंदन कर आपकारी देखना सरण लाला तो दो परिशब में, प्रुबी में ने जिए जिए टर रसमी बांचि ब्म में तो row में जिए आयो जिए कि भष्से एbahn वो सैली स्रंगी लिये हाथों में और डमरों के सुहल लिये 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 लिये। अलक निरंजन कड़ा पुकारी एकुना दखरत लाला अंद भभुत रमाई जोटी बाधपर कुटे में सोहे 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 मस्तक पर चट कमा विरादे जल में मुई जोटी बाधपर कुटे में अंद भभुत रमाई जोटी बाधपर कुटे में राज़गार में घणा पुकारे बुल है मदुलिवाणी अपने सत्व दिखा दे मैहा योगी ने मन में खाली अपने सत्व दिखा दे मैहा योगी ने मन में खाली परेशना लाद दिखा दे मैहा योगी ने मन में खाली तो हटो पर ना मानों का वे खुटा देना लाला अलखनि रंजन उड़ा भुटाई देखुटा देखुटा पर आला गुंपने जोडियों सब्सक्राइब दिजिए जोड़ आज़ियों ने जोडियों सिंहाना अलबिकी रंदन जड़ाब संकर वहाने की चाहिए हो अब डमर हो जाते हुए पहुंच गए हनुमान जी नाच रहे अब खेल दिखा रहे और खेल दिखा कर कि भगवान भोली नाथ जब चले नहीं लगी तो हनुमान जी और राम जी आँखों आँखों में बत्रा लिए मुझे अपने पास में ही रख लेना आपका मुझे दर्सन हुआ तो मैं आपको छोड़ना नहीं चाहिए बहुआन भोली नाथ जैसे जानी लगी बहुआन राम मचल लगे रुवी लगे बहुत रुए मा यसुदा ने महरज मा कोशिल्या ने लाला को चुप करना चाहा लेकिन राम लला सांद नहीं हो रहे हैं चुप नहीं हो रहे हैं मा कोशिल्या ने लाला से कहा को नहीं चुप लुप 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 तोड़ा दन लेंगे मदारी तुले लेंगे बावा हामा कुछ जितना दन चाहिए उतना दन ले जाओ पर अपने इस बंदर को मुझे दे जाओ मेरो लाला खिल तो रहेगो अब भगवान भोले नात भोले मा ये तो मेरा रोजी रोटी है खाने कमाने का साधन है मैं इसको नहीं छोड़ सकता मा कौशल्या ने बहुत नवेदन किया है अच्छा तो ठीक है आप गया शिक्षा है तो लिलो भगवान भोले नात हनुमान जी को ये छोड़ाए भी बहुवान भोले नात रामला का दर्सन करके चले गें हनुमान जी नित राम जी के साथ खेला कर लेत और कर तक खेले मालूम है जब तक खेले जब राम जी विश्वा मित्र जी की साथ जा रहे हैं यके की रक्षा करने के लिए तो राम जी ने हनुमान जी से कहा कि अब तुम अपने इस्थान पर चले जाओ और फिर हनुमान जी चले गए और का कभी फिर हमारा तुमारा मिलन होगा फिर किशकिंदा पर जाकर के मिलन हुआ और जब किशकिंदा पर गये है तो हनुमान जी वहाँ डिप्रेवेश में आते हैं ये कथा आगे आएगी आपने सुना है और आपने वो चोपाई भी सुनी होंगे कोहुत्म शामल गोर सरीरा च्छत्री रूप फिरह बन वीरा अनुवान जी जब ब्रहमण वेस में आई है तब का परज आप कोन है इस च्छत्री रूप में ब्रहमण करने है तब भगवार नाम ने कहा है कोशली शुदसरत की जाई पित्व चनमान वन आई प्रभु पेंचान परिवु बहीं चरना सो सुक उमा जाए नहीं वरना प्रभु को पेंचान लिया अनुवान जी ने चरना पकड़ लिये और सो सुक उमा जाए नहीं वरना भगवान बोले ना दियते हैं उमा उस समय की सुक का वररन कौन कर सकता है वररन की आने जा सकता है अब इस चागे भगवान और बड़े हुए है धीरे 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 कच्छ कुद्दे बस बीते इह भास्ते जात न जानी या दिन अर राती खुशी का जब माहूल गर में ऐसा ही होता है रंज हो जाता है तुम्हारा दुख़गी तु एक गड़े भी नहीं करती है खुशी का समय जल्दी वियतित हो जाता है अlines नाम करण कर आवसर जानी रूप भोले पठ़े मौने ज्यानी रजा तस्चत ने गुरुदेव को भुलाया पूजा की दरिये नाम जो मुनु रखा कहा गुरुदेव हमारे पत्रों का नाम करण संसकार करूँ ना गुरु अशुष जी नाम करण संसकार कर रहे हैं इनकी नाम अनिक यरूप अनूपार अरे राजा दस्चत इनके तो नाम अनिक अनिक हैं लेकिन मैं इनका नाम करण तो संसकार क्या करूँ क्यों गुरु देव सब कुछ जानते हैं और फिर भी कह रहे हैं मैं इनका नाम करण कैसे करूँ नाम क्या रख रहे हैं क्यों मैं नप कहर समत अनूपा फिर भी मैं अपनी मती के अनुसार बता रहा हूँ सारे संसार को आराम रहने वाले यह स्री राम है इनका नाम राम है जो आनंद के समद्रे सुकु की राशी हैं इनका नाम राम है विश्व रण पोशन कर जोई ताकर नाम भरत असोई सारे विश्व का अभरण पोशन करने वाले जो हैं इनका नाम भरत है और जाकी शमलन ने पुनासा नाम सस्तुवन वेध प्रकासा जिसका नाम इश्व रण करते ही सत्तुव कांप जाता है इसलिए इनका नाम सत्तुवन है लक्षण दहाम राम प्रिया सकल जगत आधार वसिस्त तेहरा खा लक्षण नाम उदार सारी लक्षण दहाम राम प्रिया और राम के प्रिया हैं सकल जगत आधार सारी संसार को आधार देने वाले हैं आधार सारी संसार को आधार और उदार हिलते वाले हैं इनका नाम लक्षमन हैं लक्षमन किसे कहते हैं लक्षमन जिसके मन का लक्षी राम की चरण हैं जिनका लक्ष ही राम को पाना हैं वही तो लक्षमन हैं बोलो जैस्तरी राम इसके बाद में बालम की रामाएड में तो ऐसा लिखा है कि 11 दन की भगवान स्री राम हुए हैं 11 दन नाम रखा है और जब नाम करण संस्कार हुआ है उस समय ब्राह्मन को भूजनादी कराने के बाद में दक्षण देकर करके विदा किया अयोध्या में महानत सब हुआ है मंगल गान होनी लगी अब मरे राज महल में दो जोड़ी बन गई एक सावली और एक गोरी राम और लक्षमा बरत और सत्र बन गई साथ साथ रहते हैं साथ साथ खिलते हैं अब देरे देरे बड़े होनी लगी भगवान आहा महराच एक दिन मा कोशिला ने दिखा राम जी झाल di दो झाल कर दो यह कोशिला आहा महरались कर दो कर खाभिंग्ग्वी को थास झाल झाल प्रभु स्री राम जी को मुस्कर आती हुए दिखा प्रभु की मुख में जो दांत आ रहे हैं चोटे चोटे दांत दूद्ध चावल जैसे हैं वर्दंत की पंगत कुंद कली अधराधव पल्लन खोलन की चपला चम के घन वीज जगे छव मोतिन माल यमोलन की गुमरारी लटें लटकें मुख उपर कुंडल लूल का पूलन की नो चावर प्रान करें तुल से बल जाओं लला इन बूलन की बेला की कली के समान सफेद दात जैसे चावल होता है और होट प्रुख के बिलकुल लाल लाल जैसे बिलकुल लाल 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 पत्ते के समान हैं और मुथियों की माला गले में पड़े हुए है ऐसे लग रही है जैसे बादल में बिजली चमग रही हो गुणाले गुणाले बाल मुख के उपर आकर के लटक रहे हैं कानों में कुंडल और महरज मुख की मुख को इधर उधर चारों तरफ कभी घूमाते हैं इधर उधर तो कुंडल हिलेते हैं तुलशी बाबा कहते हैं इस जांगी पर मैं अपने प्राण निछावर कर दूं बारवार इन पर में बलेहरी जाता हूं नोचावर प्राण करें तुलशी बल जाओं लला इन भूलन की तनकीदत श्याम सरोर है लोचन कंज की मन्युल ताई हरे आत सुन्दर सुवत दूर भरे छवे भूरी अनंग की दूर करे दम केंदत यादत जामन जों केलकें कलवाल विनूद करे आवदेश के बालक चार सदा तुलसी मन मंदर में बेहरे उनकी सरीर की आवा नील कमल की समान है जिनके नीत्र कमल की शोभा को भी हर रहे हैं सरीर में दूल लगे हुई है कामदेव की शोभा को भी हर रहे हैं महरच नन्ने नन्ने दात बिजली की तरफ चब रहे हैं और किलकारी लगा रहे हैं किलकारी मार बार करके बाल लीला कर रहे हैं तुल्शी रासे बावा कहते हैं कि आयोध्या पती दश्ट जी के चारो तुत्र मेरे मन रूपी मंदर में सदे बे बिहार करते रहें अवदेश की वालक चार सदा तुलसीमन मंदिर में ब्यारे आए ऐसी सुन्दर जहां की है प्रभु की अब सामली गोरी सुरत की दो जोड़ी दशत के महल में सुवा पा रही है भवानी शाम गोर शुन्दर दुजोरी में रखाँच विजन नी दरन तोरी आरे ही भवानी व्यापक ब्रम म निर ने प्रेम भगत वस परमात्मा ब्याटवक है निरंजन है विनोध रहत है जन्मा है वे प्रेम और वक्ती की कारण कोशिल्या मैया की उदिय में खेल राए वह प्रमात्मा प्रेम मगन कोशिल्या निस दिन जात नजाँ सुपसने हबस माता वाल चरित करेगा बाल चरित्रों को अगान करती करती आनन में डूप जाती है मा कोशिल्या और एक बार प्रभू की बड़ी सुन्दर लीला है बाल लीला एक बार जननी अनवाई कर संगार पलना पोड़ाए मा कोशल्या ने प्रभू को इश्णान कराया और इश्णान कराने के वाद में कर संगार पलना पोड़ाई संगार किया संगार करने के वाद में पलना में लिटा दिया फिर निजकुल इस्टिदेव बगवाना पूजा ही तकीन असनाना फिर इश्नान करने के लिए गई और इश्नान करने के बाद में फिर मंदर में पूजा करने के लिए गई और पूजा करने के बाद में कर पूजा नेवित चड़ावा पूजा करने के बाद में प्रभू को भोग लगाया है और आप गई जब पाक बनावा भगवान को भूग लगा दिया और आप रसुए घर में चली गई जहां प्रभूर राम जो है राम लिल्ला कहां से हो रहें पले ना में अब राम जो नहीं सोचा माने मुझे भूग तो लगा दिया हाँ सो भगवान गोटमन गोटमन गई और वाँ भूग पानी लगे अब मा कोशल्या रसुए घर में से जैसे मंदर की तरफ गई तो देखा मंदर में भगवान भूग लगा रहे हैं राम जी भूग पा रहे हैं अम महिघ्या कोशल्या ने सोची कि लाला तो मेरो आम भड़ोन में सो रहे हैं पिर पऴणा की तरफ गई कि पलवान पलोन में सो रहे हैं धुरि地वरी मंदर की तरफ गई तो भगवान हुई है मोग पार है हूं लुग कर देखा मत ब्रह्म मोर की आने विशिशा माने सोच रहा आये मेरी बुद्धी का ब्रह्म है या कोई विशिश कारण है मा सोच रही है सो भवान ने मा कोशुल्या को बिराट रूप का दर्शन करा दर्शन करा दिया दिख रावा मात इन जो अदवत रूप अखंड रूम प्रतिलागे कोट कोट ब्रह्मंड एक एक रूम में करोणों करोणों अनन्न गंद रहवाने की गय हो आप सदेव सोभग बती रहें हमेशा सुभग न बनी रहें आप एक और ठाट को अवत मीड़ तंड रूम काराओन जो गाट का दम आप बत बाट का न थे रहें बत भंग धिया कि मैं बहुत चोट रहा था जब पाणिद कर्म करने आता था इनके घर में बहुत पुराना गराना घर रहा है ये प्रबाब ये जत्तारी एक से कथा सुनाने आता था में सतना रहन कि दो नवरात्रियों में पाथ करने आता था अब एक एक रोमे में करोडों ब्रह्मानों का दर्सन हुआ बिराड रूप दिखा करके बहुआन फिर बालक बन गए बिराड रूप दिखा दिया और फिर लाला बन गए अब मा कोशल्या राम नला को गोदी में नहीं लेती है क्यों नहीं लेती है अरे जिसने सारा संसार गोदी में ले रखा हूँ उसे मैं कैसे गोदी में लूँ अब दूद नहीं पलाती है सोचने लगी जो सारे संसार का पेट बलता है मैं उसका पेट कैसे बढ़ू जो सारे संसार का पेट बढ़ता है उसका पेट मैं नहीं बढ़ सकती अब ना तो गोदे में ले और ना दूद पिलावे भगवान ने सोचा मुझे मा का प्यार नहीं मिलेगा फिर सो राम जी ने मा कौशल्या की आँखों पर ऐसे हात रग दिया मा सब कच बूल गए सब कुछ बूल गए अब इसके बाद में समय व्यतित होनी लगा कचक काल बीती सब वांती बड़े हैं बहे परिजन सुखो और बड़ी हुए अब चारों बड़े हैं बाई जो हैं कुटम को सुख दे रहे इसके वाद में चूड़ा करन संसकाराता है जब छोटा वालक घर में आगन में कुटमन कुटमन भूमता है तो सारे परवार को सुख मिलता है सारे कुटम को सुख मिलता है कुछ दिन तो बालक खिलाना पड़ता है लेकिन कुछ दिन के वाद में वह बालक सारी परवार वालों को, कुटम वालों को और उल्टा खिलाता है सारा टेंशन, सारी व्यथा, सारी चिंता उस बालक को देखर के मिट जाती है अब महाराज एक विच्चत्र गटना और गट रही है बुले क्या बड़े-बड़े संत राजमहल की तरफ दोड़ों लगा रहे है आयो जामे बड़े-बड़े संत दोड़ते चले आ रहे है और भुच्चा लेने के लिए आ रहे है माने देखा लैने लगी हुई है जरतोली रोड़ तक अरे इतने बाबा पहले त्वाविन आई यह तो लाम जन्म की वाद में इतने महत्मा आ रहे है अरे बाबा पहले तो तुम आविन आई अब कैसे आ रहे अब मात्मा बोली मा हम योग करते करते ठक गएं साधना करते करते प्रवचन करते करते ठक गएं नाम रूप मित्या है मा हमने संसार को छोड़ा पहाड़ों में रहे एकांत वास किया योग साधना की फिर भी परमात्मा का दर्सन नहीं हुआ हमने सुना है कि जो ब्रह्म है वह तुम्हारा पुत्र बन करके आया है इसलिए है मा हम तो तुम्हारे द्वारे पर आज भिखारी बन करके आये हैं मा तेरे लाला के दर्शन करने के बाद में अब हमें ऐसा लग रहा है कि हम तो तेरे आंगन के पत्थर बन जाते तो हमारा उद्धार हो जाता है यह सब सुनकर की मा बड़ी प्रशन होई चोड़ा करना अधी संस्कार होता है वो हुआ नेगियों को नेग दिया दान दिया बहुआन वाले सकाओं के साथ में खेल नहीं भूजन करत बोल जब राजा भूजन करत बोल जब राजा नहीं आवकत दे बाल समाझा नहीं आवकत दे बाल समाझा वो चल्या जब लखन जाईवे तो भालव प्रम प्रम प्रव चलनी बढाई निगा महनी पेसे हो अंदर नपावा तारी दखेल जन नीह थे भावा तागी दढ़े जन इसी हट धावा तू सर दोरे भरे तन वाए तू सर दोरे भरे तन वाए तू पति में हसे तुद में ठाए भूजन करत भूजन करत बोल जब राजा भूजन की समय राजा दश्र राम जी को बुलाते हैं तो राम जी बाल समाज को छोड़ करके आते नहीं हैं बाल को विशाथ खेले रहे हैं राजय दश्रत आवज लगा रहे लेकिन राम जी बाल समाज को नहीं छोड़ करके आते हैं फिर मा कॉशल जा गई दश्रत नहीं का ऐसा करो कॉशल लिए तुम बुलाकर के लाओ यह आता नहीं है राम लादा अब कॉशल लिए बुलाने जाते हैं राम जी को लिखा है इसमें अब कॉशल लिए जब भोलने जाई अरे राम थमक ठमक प्रव चलें पर आई थमक आसा लगा रहे हैं और एक साथ भाग जाते हैं निदमने तिसे वंदन बाबा ताहे धरे जरनी हट दावा वेद जिसे नीती नीती कहते हैं वेद में भगवान का एक नामे नीती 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 जिसका अन्त भगवान सभी भी नहीं जान पाते हैं आज मां उन्हें पकड़ने के लिए दोड़ रही है आगे आगे भगवान भागने पीछे पीछे मां कोशल लाला को पकड़ने के लिए भाग रही है अब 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 यह क्यों क्या है बोले मा कोशलिया का किया हुआ कोई न कोई बजन है यह मा कोशलिया की बजन का प्रवाब है बजन प्रवाब दिखावें सोई बजन का प्रवाब कभी खाली नहीं जाता है फिर मारज थोड़ी देर के बाद में सरीर पर दूल लपेटी हुए बहवान आते हैं राजा दुश्रत ने देखा राम जी को उठाया गोद में बैठा लिलिया अब मारज ऐसी खुशी का ये समय है समय वीतिता जा रहा है चारो भाई बड़ी हो गई वही कुमार जवही सब प्राता तेन जनेव गुरुपित माता यग्यो परविक संस्कार आदी हुआ जनेव संस्कार गायत्री मंत्र की दिक्षा दी गई संध्या करने का अधिकार दे दिया जब तक गायत्री मंत्र की दिक्षा नहीं मिलीती है तक संध्या करने का अधिकार प्राप्त नहीं होता है और यहां चारों वाई दुझ बन गए दुझ माने ब्राम्मन लेकिन जब यग्योप्रवित संस्कार हो जाता है छत्री वैश्य और ब्राम्मन ये तीनों ही दुझ कही जाते हैं सास्त्र में हम तो अब तक समझते हैं कि दुझ माने ब्राम्मन होता है दुझ का मतलब होता है जिसका दुवारा जन्म हुआ है हमारा तुवारा सब का दुवारा जन्म हुआ है अब दुवारा जन्म कैसे हुआ है जब यग्योप्रवित संसकार हो जाता है उसके वाद में एक नाम दे दिया जाता है सास्त्रम की द जाता है बोलो जैस्री राम अब इसके बाद में बहुआ विद्ध्या अध्यान करने के लिए जाते हैं गोरुग रहे गई पढ़ने दगुराई अध्या सब्द है शिक्षा नहीं है आज गल इसकूलों में सिक्षा मिलती है विद्ध्या कहा मिलती है विद्ध्या तो गुर्पुल में मिलती है शिक्षा इसकूलों में मिलती है और यह तो ऐसी शिक्षा है यह शिक्षा आदवी तक नहीं पहुचा सकती तो परमात्मा तक क आप पहुचाएगी आरे परमात्मा को पाने के लिए तो विद्या होती है और विद्या इसकोलों में नहीं गुरकोलों में मलती है कि आपने देखा हुगा पहले जब विध्याले में पढ़ने जाती कोई चात्र अवराद कर देता था तो कहते थे खाब विध्या की सुनी खादेते हैं और चात्र ने कितना भी वड़ा अपराद कर दिया हूँ और यदि उसने गुरुजी के सामने विद्या की सोखंद उठा ली तो गुरुजी से छवा कर देते हैं अब राम कथा में राम चत्र मानस में गुश्वामी वाबा विद्या सब्द लेकर रहें सिक्षा सब्द नहीं लखा है अरे जो परमापमा से मिलाए हुए विद्या है गुरुग रह गई पढ़न रगराई अलब गाल विद्या सब्द लेकर विद्या सब्द लेकर रहें यह तो कोट उपसा नहीं लगता है जसकी सांस से वेद प्रिगट हुआ है आज वह परमापमा गुरुजी के पास में विद्याध्यान करने के लिए जा रहे हैं यह हमारे राष्ट वारत गाते पर समाज था पहले विद्याध्याती रख्षों के नीचे बैट करके पढ़ा करते थे उन्हीं लोगों में से नर्पुंगंबीर हुआ करते थे अब बड़े अड़े इसकुलों में रहते हैं वहां पढ़ने जाते हैं सारी शुक्षुदाय मिलती हैं गाड़ी से पढ़ने जाते हैं पहले पैदल जाते थे पढ़ सालों में जो संसकार आने चाहिए वो संसकार नहीं आते हैं आज कल का स्कुल संसकारों का घर नहीं है अरे संसकारों का घर तो वास्तव में गुर्कुल होता है पर गुरकुल में पढ़ने नहीं जाते हैं हमारे अंदर तो एक बात बनी हुई है कि ये बाल गुरकुल में जाकर कि संसे पढ़ लीगा तो बिवा भी कौन करेगा English Media School में पढ़ने जो जाता है वालक बेड़ी पीता हूँ, सिगरेट पीता हूँ, मदरा पान करता हूँ, सारी नसा करता हूँ और पेंट सेट पहनता हूँ, उसके कितनी विवा हो जाते हैं मतलब महरच उसके विवा करनी वाली, सगाई वाली कितनी आ जाते हैं और जो गुरकुल में रहता है तिलक लगाता है चोटी रखाता है गले में तुल्शी की माला दारण करता है यग्योपवित संसकार कर लखा है क्या कि कौन कर या को भी हाँ बाबा जी को कि लेकिन संस्कार नहीं देखते हैं संसकार तो व वास्ता में गुर्कुलों में ही प्राफ्त होते हैं his school में प्राफ्त आज कल का σंसक चुल तो दो esse सह अब इसके बाद में बिद्या Dadiri करने कि वाद में बापिस आए और गुर्गुल में जो विद्या पढ़ाई गई है गुर्गुल की सिक्षा जो विद्या है राम जी के आच्रण का अंग बन गई है लिखाए प्रात काल उठके रगुना था तुपिता गुर्णा वह माथा प्रवात गाले निवेला में उठक करके माता पिता को वंदन करने के लिए आते हैं गुर्द्यव को प्रणाम करते हैं आरवहादन सील स्वंद्य व्रदमभी सेवनन चत्वार तश्वड़ंते आयू विद्या ये शोवलम मा मुनित जो अपने इसे ही बढ़वों के लिए वंदन करते हैं, है है छत्वार तश सवर्दंते उसकी चार चीज़ बढ़ जाती है बिना मांगे ही अपने आदरी लोगों को जो को ना सीखो अपने पूजिनी लोगों के चरण सपर्स करो अब तो चरण सपर्स करने की विधी भी बदल गए मस्तक रख करके चरणों में वो प्रणाम किया जाता है माथा रख दिया जाए वह अच्छा प्रणाम है और अब तो विधी भी बदल गई के देमारे चार चीज़ कुन सी प्राफ्त होती है आयू विद्या ये शुवलम आयू विद्या ये सरुवल अब इसके वाद में दीरी दीरी समय व्यतित होता जा रहा है आज का विद्यार्टी समाज जो बूलता जाता है पढ़ता नहीं है दर्म की व्यक्या हो दर्माचार नहो तो वे गातक होता है राम का सील लक्षमन की वीरता है भरत का प्रेम शत्रवन का मौन एनों ने अविध्या वाश्यों के मन को जीत लिया किसी को वस्मे करने की एक चावी है किसी को वस्मे करना है तो एक चावी है कौन सी जिसका नाम है सद गुण आप किसी को हत्यार दिखाओ आप हत्यार दिखागर के किसी को वस्मे नहीं कर सकते हो हत्यार देख करके वो विवस हो सकता है पर वस्म नहीं हो सकतान है उसमे करना चाहते तो केवल गोनों के द्वारा ही किसी को वस्मे कर सकते हो आज पूरी अयुद्या राम में बन गई है केवल किसके कारण राम जी के सद्गुनों के कारण देखो एक बात समझने की है सजनों, माता और बेनों और भाईयों एक बात समझने किये राजा हरिशन में केवल एक गुण था काई का सत्य बोलने का युदिष्टिर में केवल एक ही गुण था सत्य बोलने का करण में केवल एक ही गुण था दान करने का कि राजा सीवे में केवल एक ही गुण था स्रणागति का और महाराज रंधी देव में केवल एक ही गुण था राजा रंधी देव कहता सुनिया अपने तु प्रिशिद्ध केवल एक ही गुण था राजया रंतिदेवी में त्याग का और एक एक गुण होने से वो इतने बड़े महान हो गए आज कोन नहीं जानता उनकी नाम को एक गुण होने के कारणी लेकिन राम के जीवन में तो ये सारे के सारे गुण हैं राम का व्यक्तित तो बड़ा विच्चित्र है हां राम के व्यक्तित को समझना को शारण काम नहीं है राम की आव्यक्तित को समझना तो बड़ा माहना किषी रहे? और रादीष याम जी लिखते हैं इस ओर या योध्या की वासी सिरी राम नाम गुणगाते थे सुरी राम नाम गुणगाते थे आप नाम खडगाते थे, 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 आप नाम पापियों का हुगा योडिशी मुनी हर साथ और मानस में तुलशीवा वालिक ने बेश्वामेत्र महामोने ज्यानी आयोत्या में आनंद की लहर है पूरी आयोत्या खुसी में डूबी है राजा दश्रत बड़े मगने राजा दश्रत को कोई चिंता नहीं है क्यों जी जहां बभवान आगे हो और पुत्र बन करके आगे हो व्यचंता रहए गयुक्तौ को छोरा डीशी बन जाए पूरी जिल्ले में महराच को क्या देसुम के लिख कर को आरे वह तो परमात्मा यह जहां परमात्मा पुत्र बन Jinping की आगे हो वह क्याक्त आ रहिगे पर एक बात है आयोद्या में अमन चैन हैें और आयोद्या से थोड़ी दूरी पर एक विश्वा मित्र नाम की महत्मा का आस्तम है बक्सरजिले में वहां विश्वा मित्र महत्मा रहते हैं और उनको चिनता है आयोध्या के अंदल तो असांती है पर आयोध्या के बाहर जु है असांती है रावर का आतंक चारो तरफ है रावर के आतंक ने हलचल मचा रखी है महराज अब विश्वा मित्र महा मुन जानी ये विशेशन है क्या विश्वा मित्र जी का महा मुनी बहुत बड़ी मुनी है जानी है बसे हैं भी पिने सुब आश्रम जानी ऑफ कहें जब जगी जो योग मुने करें अते मारी चुस्वावाई रदी सचा अब भगवान का अवतार हो गया है बिना भगवान की इन राक्षासों का अंत नहीं होगा अब वहें बड़े दुखी थे विश्वामित्र वैसे तो वह सस्त्र विद्या में पारंग थे सस्त्र विद्या जान देते हो पर उन्होंने ब्रह्मत् Kenny स्विकार कर लिया थे कभी कभी आपने च्चत्री को यह ऐसा देखा हुगा भड़ी सील सोभाव का होता है ब्रह्मत फो ले लेते हैं और कोई कोई आपने ब्रह्मर देखा हुगा आए सअब हाथ में हथियारी आता है बोले माल दूँगा अल्ला रिवॉल्वर रखें ज़िए अब मैरेज सस्त्रो विद्या में पारंगत हैं वो मामुनी जानिये पर ब्रमत्य को शुकार कर रखाए अब अयुद्या की यात्रा सुरू कर दी और सर्यों के किनारी आगे सर्यों में इश्नान किया और फिर राजा की दरवार में आई पर बिचार करती हुए आ रहे हैं ग्यानी है ना ग्यानी बिचार बहुत करता है ब्रम के वारे में सोचते सोचते आ रहे हैं ब्रम का अबतार नहीं हुता और ये राम जी है यह अफ्तार है यह वह ही चारू प्रकार की बाते हैं उनके मन में आ रही है और फिर राजा दर्शन कोई सुचना मिली है कि दर्वाजे पर संत आए राज महलम की मुखे दर्वाजे पर शंत पदा रहे हैं और यह नियम होता है आप अपने घर में वैठे हो और आपको मालूम पड़ जा कि दरवाजे पर कोई संत प्राम मड़ाएं आपसे मिलने के लिए और आपको सुचना मिल जा तो अपने इस्तान को छोड़ दो और दरवाजे तक उनको लेने के लिए आओ समान करो उनका आप मानस मिये कुछ चौपा ही लिकिये महाराज मुनि आगर मन सुना रव लाजाएं मिलनक दरवले दीप्रत समाजाएं करे लबन दरवले दीप्रत समाजाएं करे लबन दरवत त कुदिर वर नमानी करे लबन दरवत तक उनको दीप्रत समाजाएं निद आसन में थारे थे आनी करे लबन दरवत तक उनको दीद आसन में थारे थे आनी चरड़ पकार तीनत कुझा चरड़ पकार तीनत कुझा मुसाह महार ताम्या नकिदूदा कि ही तारन आतमान तुमारा कि ही तारन आतमान तुमारा ताहहु सकरत लाव तुमारा ताहहु सकरत महाराच बोलो जैस्ट्राव दरवाजी पर आए मिलन गई हुले प्रिसमाजा ब्रामन को साथ लेकर गई गई स्वस्ति वााचन बोल कर गई उनका स्वागत लिया ब्रामन वेद मंत्र पोली में संद्तका वं स्वस्तिन इंद्रों भिदस्तरव्वा तुम्हा विश्वेदा स्वस्तिन स्थाप्रश्च्ट नभी श्यस्वर प्रहश्पद्ध है करहें दन्रवत मनें सनमानी प्रणाम किया निजा आसन वेठार यानि आसन दिया आउ महारत बैठो फिर चरण प्रकार कीन अत्पूजा चरण दोए हैं यह नियम है जब तुम्हारे दरवाजी पर तुमसे मिलने के लिए कोई संतमात्म आएं ब्रह्मन आएं पहले उनको प्र पक्षालन पर चरण पखार कीन अत्पूजा चरण दोए अफेलों की फूजा की तिलकादी लगाया है मोसम आज दन्य नहीं दूजा राजा दस्वत कहते हैं आज में धन्य हो गया दन्य वाज हमारे जो चरण पड़े तुम्हारे महराज आज मेरा जीवन धन्य हो गया शंत के चरण ब्राह्मार की चरण गर्में पड़े अरे साथ और महरा जी ने प्रड़ाम किया और राम जी को देखकर कि विश्वा मित्यजी एक च्छण तो इस्तिर हो गए सोचा क्या यह ब्रमा हो सकता है क्या यह प्रमात्मा हो सकता है यानि जल्दी स्विकार नहीं करते वी वेधों का विचार करते हैं सोचा वेध में परमातमा निलागार है निर्वोन है, निर्लेप है लेकिन मेरा मन इनको छोड़ करकी कहीं जानी राए मेरा मन राम की तरफ क्छिडा है विस्वाफ मित्र को लगा कि आज तो मेरी सायद योगों योगों की साधना मेरी पूर्ण हो गई जो मैंने साधना की उसका फल मिल गया दसर जी ने फिर कहा महराज आप अपने आनी का कारण बताओ कही कारण आगमन तुम्हारा किस कारण से आप प्रधारे हो बिश्वा मित्र भोले क्या बताओं हे राजा असर समुव सतावई मौई और रादे स्याम जी ने तो यहां तक लिखा असरों की अत्याचारों से अकुलाया हूँ गवडाया हूँ अकुलाया हूँ गवडाया हूँ अकुलाया हूँ गवडाया हूँ तेरा वलखन को देवी दे में उने जवानी आया और पुछ स्वामी जी के सब्दें आनु जो समेत देव रहू ना था आँन निष्चर बद में हो वो सनात मैं राम और लक्षमण को लेने के लिए आया हूँ चूंजे राम के भाई तो तीन और भी तो है अनुज समेट देवरहुना था फिर लक्षमण के लिए क्यों बात आई तीन भाई और हैं वह भी तो राम के अनुज है लेकिन अनुज समेट देवरहुना था वास्तम में राम करके वह चील उड़ जाती है तो कोशल्याने अपने प्रशाद में से दो भाग कि एक स्वेम ने पाया एक सुमत्रा को दिया जो भाग सुमत्रा को दिया है उससे लक्षमर्ण जी हुए है इसलिए अनुजिये हैं और फिर केके ने अपने भाग में से दो भाग किये हैं एक भाग स्वेम ने पाया और एक भाग सुमत्रा को दिया और जो भाग केके ने दिया है उस भाग से सत्रुण है इसलिए भरता अनुज सत्रुण है और रामा अनुज लक्षमर्ण है कथा को समझना पड़ेगा और राम कथा तो ऐसी है भाई यह तो एक वार समझ में आ जाए अंदर तक मांज करके रखतेगी जैसे वरतन में उलग जाती है चिकनाई हमारी मादमाई क्या करती है राखली और कूछा लिया और उसको इसा और गिष्टे गिष्टे बरतन ऐसा चमकता है जैसे नया आया हो ऐसी यह राम कथा हमारे अंतर करण में अरे इड़सा की, काम की क्रोध की, मद की, लोव की माया की, दिखावत, चिडावत गिरावत, अरे साब दुनिया वर की काही लगी हुई है अंतर करण में ऐसे इनकाही को हटाना हो, इस गंदगी को मिटाना हो ना, तो राम कथा रूपी कूचा ले लो राम कथा महराज जीवन बदल दे देखो अब साब मैं तो किसी की कहता नहीं, किसी का बदला या न बदला, लेकिन मैं तो कहता हूँ मेरे कुदेव ने इतनी किरपा की, मेरा तो बदल गया मुझे नहीं चाहिए कहीं कहीं कुछ बिकार थे, वह अपना, अवो, दोस मुझे नजर आता कि मेरे अंदर ये कमी है जब हम को ऐसा नजर आने लगे ना, मेरे अंदर ये कमी है तो सब समझना के वास्ता में भगवान की कृपा है अरे धनक वालेना, बेभगता प्राप्त कर लेना, कोठी वना लेना, बंगना वना लेना, बच्चे पैदा कर लेना ये कोई विशुष बात नहीं है यह बहुआन की किरपा का कोई लेना देना नहीं सजनों इसमें यह तो प्रारब्द है हमने बेटा और नाती पापियों के आंगन में खेलेती हुए देखें जो पाप करने में महा बड़े से बड़े पाप करने वाले महा पापी होते हैं उनके आंगने में हमने बेटा और नाती पोते खेलेते हुए धनवान होते हुए देखें लेकिन ये भगवान की कथा सत्संग सब को नहीं मिलता है ये तो वास्तना जिस पर भगवान की किरपा होती है उसको मिलता है सुटदारा और लक्षमी पापी के गरोई सुट्व, बेटा, दारा, पत्मी, लक्षमी हमने पापियों के गर में देखा है लेकिन वो भगवान की कथा से बंचित रह जाते है सत्संग के प्रेमी नहीं है वो राम कथा के प्रेमी नहीं है यदि वो राम कथा के प्रेमी होना तो कथा को छोड़े नहीं सत्संग के प्रेमी जो होना वो सत्संग को छोड़े नहीं उनको अपना धन ज़राता है धन के मद में रहते हैं धन ही कुछ नहीं होता साथ तव कथा मृतम तप्त जीवनम कब विरिनितम कलम साप हम स्रवन मंगलम स्रीमदाततम बुविंग रणंते ते बूरदा जना वो सबसे वड़े पाम सबसे वड़े दानी होते हैं बूरदा जना जो भगवान की कथा सुनाते हैं जो भगवान की कथा का दान करते हैं वो सबसे वड़े दानी बागवजी के अंदर ये श्लुक आया है गोपी कीत में महरच अब भवान बोले नाथ कहते हैं ही गोरा ही भवानी अब अनो जो समेट देहु रगुनाथा भारत का संथ धन नहीं मांगता है संतान मांगता है भारत के संथ को धर्म की चंता रहती है देश की अस्मिता की चंता रहती है देश की स्वतंत्रता की चंता रहती है सत्ता संत के हाथ में जब आती है ना यह रामाण का सुट्र है सत्ता जब संत के हाथ में आती है व्यवस्ता अपने आप बन जाती है किसी योगी महत्मा के हाथ में जब संता सत्ता आती है तो व्यवस्ता बन जाती है और किसी भोगी के आत्मी जब सत्ता रहती है तो व्यवस्ता चर्मर आजाती है इसलिए तो हमारे अब सत्ता राष्ट की व्यवस्ता थोड़े मनी हुई है क्या बह रहता था बह का क्या अक्रांत सोड सरावा था अब नहीं है इतना जितना पहले डर था ना रात्री में चलने का अब नहीं है और विशुषकर हमारे उत्तर प्रदेश में तो कम है भाई देखो सो परशंड तो कभी नहीं हो शकता राम जी के राज्य में भी राम जैसा राज्य है आज भी चला रहा कि राम राज राम राज गो रहा है लेकिन उस राम के राज में ही रावर जैसा अतंगी छिप्फुल बैठा हुआ है तो अब संथ ही कोई क्रांती लाता है एक और बात है किश्युवी देश के अंदर यह असांती होती है तो दो प्रकार से होती है जान से सुनना लाइब के माध्यम से भी इस कथा का रस्पान ले रहें कल मेरी पास में साधना चैनल से फोन आया बोले महराज आपकी कथा आज एक लाख लोगों ने देखी है एक लाख लोगों ने आज आपकी कथा का अनंद लिया है यह राम कथा बस इसको सुनने का चस्का लग जाए एक बार हाँ मैं कह रहा था किशिवी देश में यह असांती होती है तो दो प्रकार से होती है एक बाहरी तत्तों के द्वारा असांती होती है एक बहतरी तत्तों के द्वारा असांती होती है जिसे ग्रह कलेश कहते है घर का कलेश बाहरी तत्तों का समन करना हो तो रामायन की तरह करना बाहर का जो कलेश होता है आदमी उसे जीत लेता है और जो घर का अंदर का कलेश होता है उसे आदमी परास्त हो जाता है और सुनो बारी तत्तों का यदि नास करना हो बारी तत्तों का यदि समन करना है तो रामायन को परलो रामायन की तरह करो जैसा के राम ने किया है और बहुतरी बुरी राजनेती घर में राजनेती जो चलाते हैं घर में राजनेती ठीक नहीं होती है अंतुस्का बुरा होता है घर में सरलता से रहना चाहिए सरस्ता से रहना चाहिए कुटम के परवारी जितने जन हैं उनसे सबसे प्रेम करना चाहिए चाहिए छोटा बन करके रहें लेकिन प्रेम सबसे करो छोटा बन करके जोना बेतरी बुरी राजनीत को समात वरना है तो महावारत की तरह जो किस्री कृष्ण न किया है विश्वा में तो कहते हैं राजन आप जो नहीं कर पाई वे आपका पुत्र राम करेगा इसलिए राम और लक्ष्माण को मुझे देदू राजन दश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष तो सुनते ही राजा दश्रत व्याक लोगें सोचने विचारने की सक्ती ने काम करना बंद कर दिया और चरण पकड़ लिए कहा महराज में राघव को नहीं दे सकता और रोने लगे चरण पकड़ करके राघव को मैं न दूंडा राघव को मैं न दूंगा मुनिनात मरते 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 मेरे दाड़ना रहेंगे ये दान करते पर से ये दान करते पर से राजा को नहीं दुगा पाराज ये दान नहीं कर सकता आप ये दान लगे आयो नत्वाण पे दुगा पार में राजाल को दान में नहीं दे सता रजना आच आयो प्रात अच्चक वर्ती संगाच मास्तमा के चल्ड़ पकड़ करके रोने लगा आप तो जल्डे बिना कराचत रजने बिना कराचत नचली सरीर धाये अचली सरीर धाये घर में नजीत सतों गाच इनको बिना निहाये तो सिक्र सिहर रही है पेरे अन्द करते बढ़ते है पेरे अन्द करते बढ़ते है झाल झाल ओवे प्रशन मुन्यवर निराज को इस सारा रादी सुपों के संग में प्रशन में तरूग जारा निराज को इस सुपों के संग में तरूग जारा प्रशन में से करें लडाई गिर्धर प्रभु को देते पंता नहीं कुसाही पंता नहीं कुसाही केहकर दिरे चरण में केहकर दिरे चरण में रगनीर जरते घर से रगनीर जरते घर से राकव को में तरूग जार राकव को में तरूग जार नहीं कुसाही पंता नहीं कुसाही वित नहीं कुसाही महाराज राघाव को मैंने और महाराज चोथी पन पायों सुत्चारी ये मेरा चोथा पन है मुझे चार पुत्र प्राप्त हुए है महाराज बेप्रवचन नहीं कहों विचारी ये ब्रामन तुमने विचार करके नहीं मांगा देखो मांगना सब्दी बुरा है अब मांग लिए तब तक मांगा नहीं था महा मुं यह अभ विख्र्व ऑप्रवचण नहीं कहें और कहा मांगा उभु नहीं दैना कोि साथ सरवस देओ आज सहरूसा समसुत प्रियमों प्रान की नाई रामदेत ने बने गुसाई महराज वैसे तो चारूही पत्र मुझे बहुत प्रिया है रामदेत ने बने गुसाई पर मैं राम को नहीं दे सकता मैं प्रान देदूँ है पर मैं राम को नहीं दे समता अब उसी समय वशिष्ट आगे गुरू वशिष्ट ने विचार किया विश्वा मित्र जी का और मेरा वैसे ही 36 का आंकड़ा चलता रहता है राजा को मैंने कुछ कहा नहीं है विश्वा मित्र सोचेंगे राजा दर्शत का गुरू है ये वशिष्ट इसने सारा कर दिया होगा इसलिए नहीं दे रहे हैं और ये जो आपसी फुट है ना और बढ़ जाईए गटेगी नहीं सो महराज तब वशिष्ट बावविद समझावा वशिष्ट इसने राजा दर्शत को समझाया नब समझे नास कह पावा मेरे प्राण नात सुद्धों आतम मुन पिता आन नहीं हो कहा दिखो राजा ये महत्मा तबहारे पित्रों को क्यों लेने के लिए आई आप सोचें युद्ध कराने के लिए ना ना बोले फिर बोले मैंने कुंडली में देखा है इनके बिवा का योग आ रहा है बिवा कराने के लिए ले जारी है ये तो बहाना है अब बिवा का नाम सुना तो राजा दसरत बड़े प्रसंद हुए अब आप पिचार करो बढ़ापे में एक तो बालक हुए बढ़ापे में उम्मीद तूट जाए चोथा पने चोथे पन पायव सुतचारी आपको मालूमें जब राम जी का जन्म हुआ है कितनी वर्स की उम्र थी राजा दर्शत की मालूमें एक सट हजार वर्स की थी मरच अब बताओ और फिर विवाप की बारे में सुने तो बड़े प्रशन होंगी नहीं होंगी अब इससे आगे जज़े एक जगे मारे साथ हजार भी लिखा है अब राम और लक्षमण को गुरुजी की आगिया मान करकी गुरु विश्या मित्र की साथ में जाने की आगिया देदी का विटा जाओ और गुरु आगिया का पालन करना कौशल्या मा आज बहुत खुस है अब कौशल्या मा या क्यों खुस है मालूम है उनों को उस संद की यादा गई कौन से संद की जो भगवान बोले नाथ मात्मा बन करके आए थे कहा था ना कि कुमारा वस्ता में जब तुमारा वेटा होगा तो एक महत्मा तुमारे वेटा को लेने के लिए आएगे और एक अधितिय सुन्दर कर्ण्या से बिभा करके लाएगे अब वो महत्मा की बात याद आगे इसलिए बड़ी प्रसुन है और आज शाम गोर शुन्दर दो भाई अब जा रहे हैं यागे की रक्षा करने के लिए और रादि शाम जी लगते हैं अरताम भाई राम लखन ये संग मुनी के जाते हैं याद्व सहादे हैं जैसे जा रहे हैं रास्ते में सब से पहले सुन तार का कुरूद करताई तार का नाम की राक्षिसी ने आक्रमन किया अच्छा एक बात है समझने की बात है भगवान राम ने अबनी पहली लीला प्रारम की तो ताड़का को मारा और कृष्णा ने सबसे पहली जब लीला की तो किसको मारा पूत्रनाकमा और दोनों इस्त्री है और भगवान राम मर्यादा प्रशुत्तम है और उन्हों ने इस्त्री के उपर प्राहर किया तो मर्यादा को थोड़ा और भगवान को कहते है राम को मर्यादा प्रशुत्तम अब इसका समादान तो संतों ने किया है भगवान राम ने एक इसलिए के उपर हाथ क्यों छोड़ा कहते हैं वो तार का लाक्षिसी है भगवान ने सोचा पहले लाक्षिसी को मारू जब लाक्षिसी खत्म हो जाएंगी तो लाक्षिस का जनम नहीं होगा पेड़े उपर दिकार देओ जड़े न काटो निकालो तो वो तो फिर हरावरा हो जाएंगा इसलिए पेड़े का अंत करना है तो भाई पेड़े से क्यों काटो उस जड़ से काटो ना जड़ को खत्म करो भगवान ने यही तो काम किया है पहले लाक्षिसी को मारा है फिर लाक्षिस का जनम कैसे होगा बहुआन की उपर अक्रमार किया एक हिवान प्रान हर लीना दीन जानते निजपद थीना एक हिवान मारा और कहां बेज़ दिया मालूम है अपने लोक यानी साकित दाम जो है वहाँ कोरियर कर दिया बोलो जैस्री राव ठोड़ा दीर इसे बोलो जैस्री राव अब बुश्वा मित्र जी देख रहे थे बुश्वा मित्र जी को विश्वास हो गया कि ये रामत भाई साधारण नहीं ये तो रामत वास्तम ब्रह्म है परवात्म है बुश्वा मित्र जी ने यान तिप्यस्तों की विद्या प्रदान की विद्या नित को विद्या दी नी फिर बला अतवला नाम की विद्या को सिकाया जाते लाग न छुदा पर पासा अतले तबल तन तेज प्रकासा भूख और प्यास नहीं लगती है बला अतवला नाम की विद्या है जैसे फोजी जब लड़ने जाएं तो विद्या तो आज भी हैं, ऐसे नहीं हैं, विद्याओं से हीन नहीं है कोई, पर सब नहीं जानते हैं, और जो जानते हैं, उनकी विद्या पर विश्वास नहीं किया जाता है, अब देखो यहां लिखा, जाती लाग न छुदा पर पासा, भूख और प्यास नहीं लगें, जो उस्केविद्या को जानता है अतुले तबहलता नतेज प्रकासा आप तो बोजन को त्याग दिया जाता जो डैटिंग करते सरीर में कम जूरी आ जाती मोटी नहों जाए पहले सास्व जडून में लगाई हो testimован trapsit । अब सास बभू में लड़ाई हो के तू कम खार में कम खाने के लिए जगड़ा होता है कितना बदल गया जमाना है पहले हाँ बदल गया जमाना लोगों प्यारे ना रहा है अब मारज पहले घर में कोई फ्रंक्शन होता था तो घर की जो ग्रैनी होती थी वे बोजन बनाती थी और बाहर से नाचने वाली आती थी अब घर में कोई फ्रंक्शन होता है बोजन बाहर वाली बनाएंगी नाचने वाली घर की नहीं पहले कोई साइकल पर चलता था तो गरीब माना जाता था अब कोई साइकल पर चलता है तो गहें वह अमीर होगा अपना सोक कर रहा है बोजन पहले घर में करते थे सोच बाहर जाते थी अब देखो ना बोजन बाहर करेंगे सोच घर में आकी करेंगे अब यह जो ताड़का थी यह सुकीतु नाम का एक यक्ष था उसकी वेटी थी और इसमें एक अजार हाथियों का वल था बहुत सुन्दल थी और महरज कहते हैं जम्मु का बेटाता सुनन उसके लिए विवाई थी एकवार की बात है इसके पती ताड़का के पती ने जिसका नाम था सुनन्द उसने अगस्त मात्मा की पर आक्रवन किया अब्राद कर दिया कोई और अगस्ती जी को क्रोधाया उसको बस्म कर दिया वह मर गया तो ताड़का को कुरोधाया इसके दो पत्र थे मरच मारी चर्शवाहू उनको कहा और उनको साथ लेकर की अगस्त मात्मा को मारने के लिए अक्रमण किया दोड़ी अगस्ती जी ने श्राव दे दिया कि तुम कुरूपा राक्सिस ही हो जाओ ये कुरूपा और कहा तुम्हारे दोनों पुत्र राक्सिस हो जाए है और कहा था कि राम के वान से त्युरे कल्यान होगा ये राम कि वान किसे आज भी कल्यान होता है राम वान आज भी चला गुआ है आहा बहुत अच्छी दवा है राम वान दवा है उनसी दवा है राम वान राम नाम राम राज्य और राम वान आज भी चला गुआ है यह कभी अस्तितीन हो ही नहीं सकते है महरच तभी से यह तार का जो है अपने पुत्रों के सहतियां संतों को सताती थी आज स्री राम ने उसे मुक्ष प्रदान कर दिया बोलो जैस्री राम आधे कौर मावस की बात है आधे कौर मावस को राम जी विश्वा मित्रक जी के आश्रम पर पोँचे हैं और यग के लिए कहा गुरुदेव आप यग करों प्रात कहा मुन सन्रगुराई अवो तुमे कोई बेनाई निर्वे हो जाओ हौम करन लागी मुन जारी आप रही मख की रखवारी सुन मारीच निसाचर कूदे ले सहाई धावा मुन द्रोही सत जोजन गासागर पाराज जैसे ही मंत्र बोलने प्रारम किये महराज साकल्यक निमे हवन कुण में डाली सुगंधी हुई सो मारीच नाम का राथ ससाया दोड़ा दोड़ा विष्टा फेंग देता है मुत्र आत्याग देता है गुरु विश्वा मित्र बोले राम गुले गुरु जी चंतावत करो समुत्र के पार कौरियर कर दिया बोलो जैसरी राम और जहां जाकर के पढ़ाए ना वहां आज एक देश बसा हुआ है मौरीशस मौरीशस उसे कहते है मारीच जहां जाकर के पढ़ गया था वहां नगर बस गया अब तो दूसरा देश है वाई समुद्र फार है मौरीसस अब महराज कुछनर राम जी यहां रही छे दिन तक यकी चला है यकी पूरा हो गया अब राम जी चलने को तयार हुई विश्वा मित्र भोले दानों से आग्य सुने रग को लेना था अरस चले मौने वर के साथा आस्रम एक देख मगमाही रास्ते में मारा गुरु विश्वा मित्र जी के साथ में राम और लक्षमन दनुश यकी की तरफ जा रहे हैं एक आस्रम देखा है जिस पर कोई जी जन की तक्षी नहीं के वल आस्रम के द्वार पर एक सिला पड़ी है पूछा गुरुदेव यह सिला क्या है विश्वा मित्र जी बोली गोतम नारी साप वस उपल दे अधर दी गोतम नारी साप वस उपल दे हंधर दी गोतम नारी साप वस उपल दे हंधर दी गरन का बलर जचाहती पता कर वर गुई अब यहां एक बात समझने की है किया गोतम नारी साप वस लिखा है किया तो पाप था गोतम नारी पाप वस लिखना चाहिए था लेकिन मातमा जी तुल्शी बाबा कह रहे हैं गोतम नारी साफ बस पाप बस नहीं लिखा क्यों पाप हो गया कोई अफराद हो गया और दंड किसी हैं सरकार ने सुना दिया और हमने उसे दंड को भूग लिया फिर दुनिया की नजर में चाहिए हम अपरादी रहें पर सरकार की नजर में हम अपरादी नहीं है रहेंगे सरकार की नजर में नहीं रहें भाई पाप हो गया एल्यासी और गुरुद अमरेज उनके पती ने उनको इस्राब दे दिया कि तू पत्थर की हो जा पत्थर की होने का साप नहीं दिया था बोले और बोले कहा तेरी भुद्धी पर पत्थर पड़ गए तुझे अपने पती की पहचाने नहीं हुई तेरी भुद्धी पर पत्थर पड़ गए तो वह है पत्थर होकर की यानि उस्राब को स्विकार करके बैठ गई है इसलिए तुलशी वहवा ने पाप सब्दों को अटा दिया जब स्राब स्विकार कर लिया तो पाप रहेगा कैसे और चरण कमल रज शाहती कृपा करों रगवीर महरज यह एहल्या है गोतम रिशी की पत्नी है और चरण कमल रज शाहती तुमारे चरणों की रज शाह रही है इसका मतलब वो पत्थर की नहीं थी पत्थर बत होकर की प्रभू का दियान कर रही है बजन कर रही है बहुआ श्री राम गए अब यहाँ एको प्रिश्ना आता है एक संसे बन जाता है बहुआ श्री राम ने चरण लगाया है तो यहाँ मर्यादा को तोड़ा है क्योंकि वो ब्राम्मन की पत्नी है एक माद्मा की पत्नी है राम जी उस समय छत्री रूप में है यह छत्री ब्राम्मन की पत्नी से पहले लगाये तो मर्यादा है या मर्यादा तोड़ दी है तोड़ दी है ऐसे पहर नहीं लगाया जैसे आप समझते हो पहले प्रणाम किया है और फिर चरण पादों का उतार दी है फिर परक्रमा की है चरण चरण वहवान की बन गए हवा का जोक आया और वह है जो चरणों की रजती हुए उल्या की उपर जाकर के पढ़िए ऐसे उल्या का कल्याण गुआ यहां वहवान का एक नाम हुआ है रगवीर चरण कमने ने चाहती किर्पा कर रहों रगवीर क्या रगवीर बेरता पांच प्रकार की होती है एक होता है त्यागवीर एक होता दयावीर एक होता बिद्यावीर एक होता महावीर एक होता धरमवीर और फिर आगे होता है रगवीर आगे भीरता दिखानी ये बगवान को क्योंकि आगे धनुसको भी तो तोड़ना है और बाले मिकी रामायन में एक इश्लुक आता है तदा गच्छ महातेजव आस्रमंपुन्य कर्मणा तार एना महा भागा अहिल्या देव रूपनी मानो विश्वा मित्र जी कहते हैं हिराम तुम्ह पुन्य कर्मा अहिल्या का कल्याण करो राम जी नहीं कल्याण किया अहिल्या ने परमात्मा राम की स्थुति किया और अहिल्या के वारे में बताते हैं यह धर्म की पत्नी धर्मवत्य जिसका नाम था और उस धर्मवती की एक बेटी हुई जिसका नाम था धर्मवृथा ये कथा आपने सुनी है कहते हैं जिसका विवा इसी धर्मवृथा का विवा ब्रह्माजी के पुत्र थे जिनका नाम था मरीची उसके साथ नहीं हुआ था अब दन यह धर्मवृथा जो है अपने पती की शेवा में लीन थी चरण शेवा कर रही थी तभी उसी समय ब्रह्माजी आ गए अब धर्मवृथा ने देखा मेरे सफरागे तो जब ससुर आगी तो उसके चरण स्पर्स करना चाहिए तो यह चरण स्पर्स करने के लिए चलिया अपनी ससुर के और मरीची जो इसके पती थे उनकी नींद खुल गई और स्राब दे दिया अरे तुने मेरी सेवा को छोड़कर के तू उदर चली गई अरे महरच मैं तो ससुर को प्रणाम करने के लिए पता स्री आगे बोले तुने मेरी नीद खराब कर दी जा मेरा स्राब है तू एक दिन पत्थर की बनेगी और पती का स्राब कभी खाली नहीं जाता है एक कथा ऐसी भी आती है अहिल्या का प्रण बहुत छोटा है तुशी भाबा ने यह प्रण बड़ा छोटा लिखा है लेकिन यह छोटा प्रशंग जरूर है लेकिन हमारी लिए बहुत बड़ा आस्वासने चुनोती है यह है अहिल्या की तरह इस तरह भाव से प्रभु का भजन करूगा पाप हो गया था और भगवान का भजन पत्थर वत होकर की ऐसे पत्थर की नहीं हुई थी जैसे आप समझ रहे हो कभी कभी अहां कभी कभी ऐसा ह होता है कोई बेहन कोई बिद्वा हो गई है कम अमर में बिद्वा हो गई पती चले गई दियापसान हो गया अवह बिलाप कर रही है और रो रही है और इतनी रो रही है इतनी रो रही है उसकी आखों में आशू आना ही है वह बंदो हो गया है तो देखने वाली क्या कहती है देख बेना इतना दुखे से इसकी तो आँखे पत्थर आ गई है जा हो गई है आँखे पत्थर आ गई है अब इसका मतलब ये थोड़ी कि इसकी आँख पत्थर की हो गई है उपमाद ही है पत्थर आ गई है पत्थर जैसे हो गई है वहां सुवाना बंदो गया है अहल्या प अधर की नहीं थी पफ्थर वत्तों करके प्रभु का बजन किया था कवी को यह प्राद हो जाए तो घबड़ाऊ मत इस तरवाव से भगवान का बजन करो जैसे पत्थर पढ़ा है स्थरवाब से पढ़ा भगवान का बजन कर खता डुलता नहीं एक विवा की समय एक पत्थर का टुकडा रखा जाता है बाट रखा जाता है और वरोल कन्या उस पत्थर से अपना पैर लगाते हैं क्यों लगाते हैं कि जार जाता है मालूम ही या नहीं मालूम मैंनों तुम्हा विवाना वह वैसे चली आई जटा रही है यह भगवां अब बताओ पत्थ रखा जाता नहीं रखा जाता लोड़ा क्यों रखा जाता है यह बातें जब हमको मालम नहीं तो फिर इनको रखने का लाव क्या मिलेगा अच्छा पहले हमको भी नहीं पता था हमने बहुत विवा पड़े नहीं पता था जब संतों का सानित किया कुछ गुरु कृपा गुरु देव का चरणों का आस्रे मिला उनके चरणों का सानित मिला और संतों का और गुरु का जो अनवब होता है न वह ज्यान तो अलग होता है एक सास्त्र ग्यान होता है एक अनववी ग्यान होता है और यह अनववी ग्यान हमारे पास नहीं यह तो गुरू जी के पास है यह तो सम्तों के पास है पूरवजों के पास है अब मुझे मालूम है लेकिन मैं बता हूंगा नहीं क्योंकि मुझे गता सुनानी है बोलो जैस्री एक दहर है राम कर्था में एक बात बताएं आपको प्रभु की वेजन में मन लगाना है प्रभु साक्षात कार करना है तो दो बातें सीखे लो बोले क्या बोले एक तो निश्टा और एक दहर है दहर कैसा और निश्टा कैसी निश्टा हो अहिल्या जैसी एक राजा की रानी थी ये पूर्व जनम में कौन सबरी ये प्रसंग आएगा तब बताएंगे आपको और फिर इसका अगला जनम सबर जाती में हुआ सबर जाते में जनम लेने से इसका नाम सबरी हो गया बगवान की बड़ी लाडली भकता रही निष्टा ऐसी होनी चाहिए जैसी अहिल्या जैसी और दहर इतना होना चाहिए सबरी जैसा है जब गुरुजी की सरणली उस समय अवस्ता क्या थी 18 वरस मतंग रिशी जो बड़े योगी मातमा थे उनकी सरणली और 78 वरस की अवस्ता में जाकर के प्रभु का साख्षात कार हुआ एक और विश्च वात है गंगा इश्णान करने से हमारे पाप नश्ट होते हैं जय जय होते हैं होते हैं पर गंगा इश्णान करने के लिए हमको जाना होगा जाना होगा इश्रान करना होगा तभी तो पापनेश्ट होगे लेकिन इस अहिल्या के प्रिशंग में विशेश बात है जिन चरणों से गंगाने के लिए वो चरण श्वेम चल करके आए हैं अहिल्या के पास जिन चरणों से गंगाने के लिए वही चरण आगे इसलिए कंल्याण हो गया है स्री राम दर्सन करने के बाद में अहिल्या की आँखों में आंसु आगे बालम की रामायन में एक इश्लुक आता है देव में यत्र कुट्रापी इस्तियाताया मैं सर्वता तो प्राद करमले संत भक्ती दिव सदास्त में अहिल्या कहती है ही परमात्मा ही प्रभू ही देव मैं जहां कहीं भी रहूं मझमें तुम्हारे चरणों की भक्ती बनी रहे राम जी ने वर्दान दे दिया अहिल्या पती लोग चली गए अब नारियों के लिए भगवाने ने अलग इस्थान बनाया है इस इस्ति समाज का पती लोग और पती लोग में जो स्वर्ण में विवस्ता नहीं है वैकुन्द में जो विवस्ता नहीं है जो विवस्ता पती लोग में है बगवान की प्रारत्ना की और तिरे चर्ण कमल मेराम लिपट जाओं रजवन के आपको यह बजन तो आता होगा यह नहीं आता है आता है तो ऐसे से करो नहीं आता जिए आता है तो फिर में क्यों गाओं गार दें चलो महराज चर्ण कमल सी आलाम उंदे बट जाओं रजवन के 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 र कि पढ़ जाओ रज बढ़ के लिए जनन अखल जी अरा कि दिए जनन इत gets you है और बढ़ सेंगा कि अ बढ़ इता बढ़ के लिए रगेंगा нять या ऑल मन मंदेर में तो को बिखाओ इसने कि लगाओं किसे किसे चंदा घरा कि लगाओं तुजा करूपी सुवर्ण। फशे बट जारात बजूर्ण। याल न करूपी अगा आगा है ओखे सब्सक्राइब करता है प्रपा करो सुखदा बोलो जैस्री राम जादा गाउं तो कथा रह जावे जादा गाउं तो कथा रह जावे अब मुझे सुनानी ये कथा आप गहें वहां तो गाना ही गाना होता है नाचना नाचना ही होता है क्या करें जाकर कि हुआ कथा तो सुनाते ने हमारे द्वारे का प्रशाद जी के बेटा के समधी पधारे हें आपोते के वह तो अइप जाहँ आप तो बोट एक के करकेशी है लगडी का भ्यापर है और हमने जो मकान वनाया न वी उसके दरवाजे से नो नहीं बना और भी नहीं वनाई चाहि सुसेयों करघी बहुत का भी दरवाजे थे कि बहुत बड़ा죠 द्हुटे ग्दी जुर को समे我 कब आपके पोते की ससुर है दवार का प्रसाद जी की पोते की ससुर है पिर तो आपको चेक नहीं लेना चाहिए थाम से आधा चछेल है टाभ आधा अचा हमारे आ्टिक्ट जही आधा का आंध did है ऐसा دसटेशलाख रुक माधए चलता रहता है आनन्द गंद भगवाने की वास्ता में बहुत अच्छी दरवाजी बनाते हैं क्या डिजाइन बहुत अब महरेच यहां बहुत नाम हो गया रगवीर क्या नाम हो गया रगवीर और रगवीर के बाद में भगवान का नाम हो गया पत्तपावन अहिल्या का कल्याण हुआ तो नाम हुआ पत्तपावन रगवपत रागव राजार लेकिन कव अभी तक रगवपती थी और कोशल्याजी इनको रागव कहती थी और राजगदी के मालिक बनेंगे तव ये राजार राम बनेंगे और धनस तोड़ने के बाद में महाराच क्या बनें सीता राम रगवपत रागव बोलो पत्तपावन अब राम और लक्ष्मन गुर्देव के साथ में आगे पुंबढ़ी तो गंगाजी का दर्सन हुआ गंगाजी पढ़ी और राम जी ने पूछा है गुर्देव ये कौन सी नदी है चले राम लक्ष्मन मुनी संगाज ये जहां जग पावन गंगाज राम सब कथा सुनाए जोही प्रकार सुरसर महियाई इस प्रकार से गंगाजी का अवतरण हुआ है वो कथा पूरी यहां सुनाई है विश्वा मित्र जी ने हिराम तुम्हारे कुलमेक राजा हुए थे जनका नाम था सगर और उन सगर की दो रानी थी केशनी और सुम्ते और महरज सगर को तपश्या की दोरा ब्रगु महत्मा का दर्सन हुआ और फिर उनके आशी रवाद की दोरा एक पत्र हुआ जिसका नाम हुआ असमंजस छोटी रानी को एक तुम्ही हुई और उसी तुम्ही की दोरा फिर साथ हजार पत्र हुई और वह वालक एक दिन सर्यू नदी में इश्नान करने के लिए गए इश्नान कर रहे थे और उधर से यह असमंजस नाम लेकर किया गया और सब वालकों को नाम में बिठा ले लिया बहुत धान सुना जब नाम में बिठा ले लिया और फिर बीच मजदार में जाकर कि नाम को दुबो दिया सब रोने लगी प्रजा रोने लगी राजा के पास आई प्रजा जनाई महराज बहुत अनल्थ कर दिया तुम्हारे वेटा ने राजा ने फिर असमंजस को राजी से नकाल दिया राजा सगर ने एक वार असमे दिज़ किया था और इसी यक में एक घोड़ा जो छोड़ा इंद्राया वेश बदल करके घोड़ा को चुरा करके ले गया और उस गोड़ा को कपले देव के आसम में बबाद दिया अब सगर को पता चला बड़े दुखी हुए पत्रों से का बेटा देखो गोड़ा कहा है पत्रों ने खोजा उस गोड़ा को तो देखा कपले देव के आसम में बदा हुआ है सो कपल देव के आसम में गई और गोड़ा गो लिया और कपल देव मांदमा का यहां अफमान किया उपर नीचे बोलेने लगें मांदमा ने स्राब दे दिया और जब स्राब दे दिया तो साथ हजार पुत्र जो हैं तुरंती वहां भस्म हो गए अंसमान ने अपने चाचाओं को डूड़ा नहीं मिले रास्ते में ही जैसे लोटकर के दुख्यों करके आ रहे थे तो जो सुमत्य के भाई हैं गरुण सुमत्य के भाई हैं गरुण वह मिल गए गरुण ने भस्माने की पूरी कता सुना दी अंसमान फिर भस्मी को लेकर के चलियाई गरुण ने कहा तुम में चाचाओं को यह मुक्ती चाहते हो तो गंगा जी को इस पृत्वी पर लेकर के आऊं और गंगा जल से का इनको पान कर आऊं गंगा जल लाओं कि निटीं के लिए इनके मुक्ति हो जाएगे लिए यह उस्ञाइगा फिर गरोड़ और अन्समान कपिल के हैस्नम में आई अन्समान गोडा लेकर कि आई सखर को साथ हजार प्त्रों के मरने की बात बताई, सगर बड़ी दुखी हुई, अनुसमान को राजा बना दिया, अनुसमान के पत्र हुए दुलीब, और अनुने गंगाजी को तो फिर अंसों मानतों तपश्या करने के लिए चलेगे इधर दुलिपी तपश्या करने के लिए चलेगे दुलिप के पत्र हुए हैं भागी रथ भागी रथ गंगाजी को लाने के लिए तपश्या करते हैं भागी रथ के पत्र हुए कोकुत्स कोकुत उसको राज देकर की भागी रथ तपश्या करते हैं भागी रथ जब वो प्रगट होगे थे कहा मारच ये गंगाजी तो तुमारी कमंडल में गंगाजी को छोड़ दूँ ब्रहमाजी बोले में गंगाजी को छोड़ तो दूँगा लेकिन गंगाजी ये पाताल को चली जाईए फिर क्या करना चाहिए बोले ऐसा करो आप संकर वहवान की तपश्या करो और उन्हें प्रशन करके और उनसे ये बचले लो गंगाजी बेग को सेहन कर ले फिर राजा भागी रत ने यहां संगर वहवान की तपश्या की संगर वहवान प्रशन हो गए संगर वहवान ने कहा कहो राजा वागीरत क्या चाहिए महराज प्रभू एक निवेदन है गंगा के वेग को सेहन कर ले ना बर्माजी अपने कमंडल में से गंगा जी को छोड़े फिर बरमाजी ने अपने बर्मा कमंडल में से गंगा को छोड़ा और बहुवान भोले नात ने अपनी जटाओं को 4 उतर पैसे फैला दिया अब गंगा जी आगी लेकिन बहुवान भोले नात अब जटाओं में से गंगा को रास्ता नहीं देते जटाओं में धारन कर लिया अब भागीरत राजा भूले महराज यह तो बात जो कित्यों रही गंगा जी नहीं आई अब गंगा जी नहीं आई तो गंगा जलनी मिलेगा फिर मेरी चाचाओं की मुक्ति कैसे हो आई पर पुने संक्र वहवान की दुवारा से तफश्या की महराज प्रगट हे और कहां अब क्या चाहिए महाराज महाराज चाहिए क्या आभी तुमने जो पहले हस्ताक्षर कर रखी वही पूरे नहीं हुए भूले क्यों भूले गंगा जी को रास्ता तो दे दो फिर कहें दें मारे संकर वहवाने नहीं तीन जटा खोली हैं तीन जटा जब खोली तो तीन दारा प्रगट हुई एक दारा तो आकास को गई एक पाताल को चली गई और एक मितलुक पर आगी जो आकास को गई उस गंगा का नाम है मंदा किनी गंगा बोली मंदा किनी गंगा मया की और जो पाताल को गई है उसका नाम है प्रभावती गंगा बोली प्रभावती गंगा मया की और जो इस मितलुक पर आई ह उसका नाम पढ़ गया भागी रथी गंगा फूल मिराormal दो अपने काखाओं की चाचां की और पापे टुन्हें तारदिये हर हर गंगे मैंगा और एक है यह गंगा पूछे उल रिखुपत कता प्रसंगा सकल लोक जग पावन गंगा यह तो सारे संसार को पावन करने वाली है गंगा उस गंगा में हमको जाना परेगा और यह गंगा तो यह बेकर की आई है और पापे वे तुने तार दिये हर हर रंगे मैया और पापे वे तुने तार दिये हर हर रंगे मैया वागे रखी और नाम जाके रहे हो वाड़कार रखाके रहे हो यद्वान परवार के मंहल परवार के पर रखाँ पर रखाँ जो गन्दागा जान दर बुशन निकर रंकरमया जो गन्दागा जान दर बुशन निकर रंकरमया सुध संपद की कमी न रहती है संपत की कमी नरह इतन तवक्त लएया पापी ही तुने कार दी हर हर कंद लएया हर इस्वार की सुवा जारी मिलकी लख लएया हर इस्वार की सुवा जारी मिलकी लख लएया कर दो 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 कर हुआ है, हाट है, हुझ झाल मुझ झाल हुआ है ह् Çünkü, अधे, अ你 WILL कर्दा गार्व कर्दार्व कर्दार्व ग्रियाद हर पापी भी तूने तार दिये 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 जोद्र जर्वनासिंजी के सुपत्र हैं और साथ में माश्टर जी हैं टेक्चन सर्माजी बैठें मैरच पांच विशे का लाड़ तो मिलता ही है अब आगी बढ़न करें ऐसी है ये गंगा और ऐसी है राम का था रूपी गंगा उस गंगा में तन का इश्णान होता है इस गंगा में मन का इश्णान होता है उस गंगा में डूबने का खत्रा बनता है और इस गंगा में डूबने का खत्रा तल जाता है पार हो जाते हैं महराज पार हो जाते हैं और कहते हैं इस राम कथा के तो चार गहते हैं इस गंगा के तो दो गहते हैं और राम कथा रूपी गंगा के चार गहते हैं गंगा भागी रती गंगा के दो गहते हैं ना दो किनारे हैं और जिस अलाम का था रूपी गंगा में आप इश्णान कर रहे हो इसके घाट कितने हैं चार घाट हैं कौन कौन से घाट है महराज बोले एक है ग्यान घाट और एक है बक्ति का घाट एक है कर्म घाट और एक है दीन घाट इस चार घाट ज्यान घाट पर ज्यान घाट पर ये कथा और ये कौन कह रहे हैं संकर भगवान सुन कोन रहे हैं बोले मा पारवती सोता बनी है बक्ति के घाट पर कथा केने वाली बक्ता कोन बने बोले काग भुश्ण जी बक्ता बने और सोता कोन बने गरुण जी और एक है कर्म घाट वहाँ वक्ता कोन वने यागिवल्लक जी और शोता कोन वने बरद्वाद जी और एक है दीन घाट और दीन घाट पर वक्ता कोन वने तुलशी दासवाबा और सोता कोन वना बोले उनका मन हम और आप सब यह दीन घाट बेन गाड़ पर वैट अगर के प्रभु राम्गी कथा सुने तो दीनदा के साथ में सुना दीन वाव से सुनों के तो ब्रभु कर्पा करेंगे प्रभु प्रपु धनींषि नहीं है आहर अर्ध्य में गड़ता दीन वचनी भंदों नहीं लिधा दन का अभमान बल का अभमान रूप का अभमान यस का अभमान है इसको सब को बाहर छोड़ दो कथा, पढ़ना आ利 में, जो पैना रहे हो तो दीन ता का भाब रहे हैं क्योंकि वहाँ ने तो दीन dedigamod, दीन आनाथ और जो दीन बंगर के कथा सुनते हैं तो दीन बंदू हैं तो दीनों की ही डोरी को अपने हाथ से पकड़ते हैं और पार शर देते हैं एसे वे ध्यालोब प्रफुटट। बलूजे पर गुरुणी के साथ में जनक पूरी की तरफ जानी लगे हैं। जनक पूरी में पहुच जाते हैं। जनक पूरी तो वेतांतीयों की नगरी है, ग्यानियों की熱 नगरी है। देखो अयुद्या लंका और जनक्पुरी मित्ला एन में बिशिश बात है बुले क्या लंका में सब राच्छसी राच्छस हैं लेकिन वहां वी एक संत बैठा हुआ है कौन बिवीशा अयुद्या में सब संती संत हैं लेकिन वहां वी एक संत बैठा हुआ है कौन मन्थरा यह दिकाव को घर बिगडवान हुए नियारी कराने हों भहिया भहिया तो मन्थरा नाम की युणिवस्टी में जाकर कर दाखला ले लो घर तूट जाएगा वह डिप्लोमा हो जाएगा ब महराज मिथला में सब संती संते एक वी एशंत नहीं है कि सब ग्यानिए सब गुर्वाने पुरु नरे नारे स सुभग सुच संता अरमसील ग्यानी दुनवन्ता यह तुलशी वावा की जो चौपा यह ना यह कुष्छा हाड दॉपा है नहीं साधर कापि नहीं है यह वेद के मंत्र हैं जब हम ब्यास्पीट से चोपाई गाया करें आप भी गाया करूं और जब आप इन चोपाई गाओगे तो बेद मंत्र पढ़ने के बरावर आपको पुन्ड मलेगा ऐसे मानुज जैसे आपने बेद पाठ कर लिया बेना तुलसी के तो भाई भगवाने भी भोगो नहीं लगाते हैं भगवान को पाना है तो तुलसी के जो सूत्र है मानस में इनको ध्यान से सुनों फिर जीवन बदल जाता है जीवन बदलना हो तो राम का थार रूपी गंगा में डुबकी लगा लो मन का वो शनान होता है तो वो शनान होता है राम को पाना फिर हमारी लिए मुश्किल नहीं है बड़ा सरल है पुरनर नार सुभग सुच संता धर्मशील ग्यानी गुडवन्ता सब धर्मशील हैं ग्यानी हैं गुडवान हैं गुडवन्त हैं एक और बात बताए धर्मशील ग्यानी गुडवन्ता एक सब्सक्राइब और एक सब्सक्राइब घर्मवान एक है धर्मशील एक धloo नहीं है आर्मे aprilritos डार्मशील हम नहीं आप दो डार्मशीलpm दर मघमgeben नहीं है ना हुँ तो बाजार में भी ऐंगए काम करके चले जाए हैं पॉर अब दार म कें दिली से आगे तो अगए लगन दर्म मसील किसे कहते हैं उपने पशिछ जाते हैं और जो भ्यासपित दौरा जो स्कुंद отмет उनको अपने जीवन में डाले लेता है वे धरमसील बन जाता है बुरुजे सिक्राम वे धरमसील आब कहते हैं मेरे शीता जी का निवास है मिथला में राम जी को बुलाया नहीं गया है लक्षमन को बुलाया नहीं गया मिथला के लिए कोई नो मिथला वालों ने नमंत्रों नहीं दिया है विश्वा मित्र जी को बुलाया नहीं है विश्वा मित्र संत हैं राम ग्यान है लक्षमन वेराग्य है सीता भक्ती है भक्ती का निवास कहा है मितला में मितला में क्या है भक्ती का पीहर है भक्ती का निवास बना लो राम को बुलाने की जरूरत नहीं है जब भक्ति का निवास हम अपने अंत्यकर में बना लेंगे तो ग्यान अपने आप मिना भुलाई चला आएगा वेराग्य अपने आप चला आएगा संत अपने आप चले आएगे भक्ति का निवास बनाओ बक्ती बढ़े तो भगवान जरूरी है अब बक्ती कैसे बढ़े बक्ती बढ़ाने के लिए यह तो भगवान की कता है भगवान का चर्त सुना जितना आप प्रभू का चरत्र सुनेंगे जितना प्रभू के चरत्र के प्रेमी बन जाएंगे आप एक दिन उस चरत्र के प्रेम बनते बनते एक दिन प्रभू के प्रेमी तुम जरूर बन जाओ कि पक्की बार अब आगे चले एक बगीचा आ गया जाया और बगीचा किसका है आम का आम की पेड़े विश्वा मित्री बोले यही रुकेंगे और वहीं ठेर जाते हैं बिख अनुप इक अवराई इख अनुप इक अवराई इख अनुप इक अवराई विश्वा मित्र आ महा मुहनी आए विश्वा मित्र आ महा मुहनी आए समाचा अनुप इक अमराई इसका नाम अमराई है विश्वा मित्र जी का समान करने के लिए आगे और प्रणाम किया प्रणाम कैसे कट किया जाता है भाई जैपाल सिंग कितना है और यह तो साउंड की वड़ी सम्राथ हैं और जहां मैं कहें देता हूं चाहें इनको घाटा हो मुनाफा हो और भवान की वड़ी प्रेमी हैं कि प्रणाम कैसे किया जाता है तो संचों को प्रणाम कर तो कैसे करो ब्रामनों को प्रणाम करो तो कैसे करो कीन प्रणाम चरण धर माथा तेने असी समुदित मुने नाथा मुनी ने आशिरवाद दिया तेहीं अवसर आए दू भाई दोन भाई जो फलवाडी देखने के लिए गए थी वे आगे राम लक्ष्मन अनोने प्रणाम गिया मूरत मदर्मनोहर देखे भायाव विदे हविदे हुविसेकी राम जी की का तरव देखा विश्वा मित्र ज्यानी हैं महमुनी हैं मरज्च और इधर राजा जनकवी वेदाम्तियों के सिर्म हो रहे हैं राम जे की तरव देखा तो मन राम की तरव खिच गया पलग भी नहीं मारें पलग भी नहीं जपने और कहां ना ते सुन्दर दू बालक हैं यह किसके बालक हैं या संसार के पालक हैं जो संसार का पालक है वो बालक हो नहीं सकता और जो बालक है वो संसार का पालक हो नहीं सकता और जो पालक है वो बालक कैसे बनता है बन नहीं सकता सेज बिराग रूप मन मुरा कित हो तुझ में चंद्र चकुरा इनाही बिलोकत अदे अनुरागा बरवस महमा सुपरिमान चागा बरवस महमा सुपरिमान चागा रख गुलमानी नसर रख के जाए मन किच गया किदर राम की तरह राजा जनक निर्मन ब्रह्म के उपासक हैं सब्रवस महमान जानते नहीं हैं सहज विराज लूप मन मुरा ठके तो होई ते में चंद्र चकुरा इन्हें भी लेवकत अत्यानुरागा बरवस महमा सुपरिमान चागा यह क्या देख रहा हम आज ग्यानी मन को प्रेमा भक्ति लग गई एक बात है सावन में मैल काटने की सक्ती है लेकिन दोने की सक्ती नहीं है दोने की सक्ती किस में हैं पानी है आप इश्नान कर रहे हों सावन लगा लिया क्या लगा लिया है मैमन भाई सावन फेस्वाद लगा लिया अब पानी चला जाए इश्नान हो गया नहीं हुआ ना ऐसे से करो नहीं हुआ क्यों नहीं हुआ बोले सावन ही तो लगाया है सावन में मेल काटने की सकती है लेकिन दोने की सकती सावन में नहीं है दोने की सकती तो पानी में ऐसे ही सावन तो ग्यान है ग्यान सावन ग्यान है और बक्ती जल है बक्ति रूपी जल होगा तो इश्णान होगा यानव रूपी सावन से महल कर सकता है लेकिन धोलो नहीं सकता है इसलिए वश्षिष्ट जी ने राम जी से का प्रेम भगत जल बेने रगो राए आपी अंतर मल का बहु ने जाई बाहर का मैल दोना है तो जल से इश्णान कर लो अंदर का मैल दोना है तो बक्ति रूपी जल से इश्णान करना ही पड़ेगा जब तक बक्ति रूपी जल से इश्णान नहीं मिलेगा तब तक अंतह करन का मैल कभी महरा नश्ट नहीं हो सकता दून नहीं सकता है और इसके बाद में लक्षमन की मन में जनकपुर देखने की क्षा हुई लखन हिल्डे लाल सा विशेशी जाई जनत पुर आय देखी और राम अनुजमन की गत जानी भगत वचलता ही अहुल सारी लक्षमान के मन में बहाव आ गया जनकपुरी देखने का लेकिन कह नहीं रहें भीया से पर राम अनुज मन की गत्यानी राम जी ने छोटे भाई की मन की गत्य को जाने लिया और भाई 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 तो मन की बात जान लिता है यह पक्की बार और राम जी ने गुरुदेव से कहा ही गुरुदेव लक्ष्वान की मन में नगर देखने की इच्छा है यदि आपकी आग्या हूँ तो नगर देखाय तुरत ले आओं अगुरुदेव भुली जायतिक आवहो नगर सुखने दान दुवार जायतिक आवहो नगर सुखने दान दुवार भरहु सुखल सब के नयना सुन्दर बदन दिखाय भरहु सुखल सब के नयना सुन्दर बदन दिखाय गुरुदेव भुली जाओं सबके नेत्रों को सफल करके आओ सबको अपना दर्सन दो और सबके नेत्रों को सफल बनाओ अज़ा एक बात है हमारे नेत्र सफल कभ हैं कब जब हमको रागव का दर्सन हो जाए हमारे नेत्र सफल कभ हैं जब हमको परमात्मा का साक्षात कार हो जाए इन नेत्रों से जब तक प्रभू दर्सन नहों तब तक ये नेत्र सफल नहीं है इसलिए पहले इन नेत्रों से संद दर्सन हो जब संद दर्सन होगा तो फिर एक दिन भगुवंत दर्सन अवस्य होगा और जब भगुवंत दर्सन हो जाए तो समझे लेना कि आज हमारे नेत्र ये सफल हो गई धन्य हो गई पानी in राम कथा अंदर के मैल को निचोड देती है निचोड़ में लख्षम 가장Car दोनों जनकपुलिय में प्रिवेश करते हैं साथ भगवान बोले नात कहते हैं गोरा है भवानी जिसरे राम और लक्षमर दोनों भाई जनक कुरी में प्रिवेश कलते हैं उस समय आग क्या छबी यह भगवान की पीत बसन पर कर गड़ मा था चार चाप सरसो हत हाथा संदर पीत अंमर है ललाट पक्त लग है फेंट में तरकसकस हुई हाथ में धन सवान और काली गुम्राली गुम्राली वाल हैं और दोनों की सुन्दल जोड़ी क्या आहा अद्वत लग रही है। अपने अपने ब्यापारों को छोड़ दिया, अपने अपने प्रितिश्टानों को छोड़ दिया। मनों रंग ने दे लूट ने लागी ऐसी मानों जैसे दन की वर्सा हो रही हो और गरीवा करके उसे दन में को लूट रहे हूं। सबसे बड़ी लूट क्या है? सबसे बड़ी लूट राम नाम की लूट है, लूट दी जायता हूं। इसलिए आप समय से आया करो मैंनों। यह समय तो ऐसी चलता रहेगा। कथा अप्रारम होने से पहले आकर कि अपना इस्तान ली लूट जीवन धन बनता है। धन हो जाता हूं। लूट बहुत है दुनिया में पर राम नाम सम लूट नहीं। और फूट बहुत है दुनिया में पर भाई जैसे फूट नहीं। और शूट बहुत है दुनिया में पर तोती सम कोई सूट नहीं। और जूट बहुत है दुनिया में पर जटा जूट सम जूट नहीं। इसलिए राम नाम की लूट है और लूटी जाए सो लूट अंतकाल बचताएगो जब प्राण जाएंगे छूट दहाए दहाम काम सबत्याई जैसे आपने देखा दुलेंजब बिदा होती है हमारी हाँ एक रिवाज है वर्सा होती है और छोटे-छोटे बालक आते हैं लूट करते हैं उस सबस्त हमने भी लूट ली लूट लूट न लागी ऐसे तो रहे राम लक्षमण के दर्सन कर निकलिए और युवति जो हैं अब उने जरोकों में से राम लक्षमण का दर्सन कर रहे हैं तो उसे बाबा लिख रहे हैं सबी कोटि काम चबढ़ी उसे बाबो जीन रखवानी जो मेरे सुना तो लहा उनी एत वह उत सें रचें ढोटा बाले मरालनी पे गल जोटा योवती बोबन जरूखन लागेंगा और ज्चरोगों, नाम अल्लक्ष मण गोद्ध दीकर नहीं है ने रखै, राम अरूपा नुलागी परसतन वचन सपेटे और आपस में राम का दर्शन करते ही आपस में बारता सुरू कर दीती है बाहते करती है अच्छा, पुरस्वन है भी राम को दीखा लेकिर राम को देख करके पुरुष खड़े हो गए मतलब इस तक आशर में जैसे होता है पुरुष ऐसे खड़े पर एक दूशे की तरह नहीं देख रहे बात इक बात अलग है बात नहीं करने और करे पर इस पर बचन सप्रीती और जो मितलागी इस्त्रियां है राम लक्षम तुप लिए और उस्त्री नाम यहां भक्ती का हैर बहुँआन के वारे में वह इवälle कर सकता है कोई तो भक्तीही चल्चा करती है कि और कोही नहीं करता है अशिन सब् modes आपस में सब्सक्राय कर थे हैं और सूच रही है, आहां, रादे शाम जी ने लिखा, क्या सूचने लगी? क्या सूचने लगाता रही है, आहां, रादे शाम जी ने लगी? क्या सुन्द जोड़ी है बार मरालन कीकल जोटा! मरालमाने हंस, क्या हंस की सी जोड़ी है। और यह जो बड़ा कदवाला है सामला सलोना, सामला, एक और बात बता है आपको, सामले के संग में सलोनों लगे, गोरे के संग में सलोनों नहीं लगे, जाली गोरे गोरे जादा अमत इथरा हुआ, अब दा, गोरे के संग में सलोना लगता है, सामले के संग में सलोना लगता है, हम जैसे नठीक है, आनन्द कंद भगवाने की जाए हो अब इधर राम और लक्षमर आगे वड़ी अब छोटे छोटे वालक आम है ध्यान से सुनना और राम जी का हाथ पगड़े और कहते हैं आओ राम आओ दहनुस की यह की भूमी तो इधर रहे जहां धनुसे की हो रहा है हम तुम्हें दर ले चलते हैं और बालक हाथ पगड़े राम जी उधर ही मुड़ जाए जिदर बालक हाथ पगड़कर के खीचें भगवान उन बच्चों की तरव ही खीच जाए इसका मतलब क्या है भगवान को अपनी तरव खीच ना है ना भगवान को अपनी तरव मुड़ना है तो बालक जैसे बन जाओ बालक में कोई दोस नहीं होता है जिसमें कोई दोस नहीं होता भगवान उधर मुड़ते है जिसमें तो इस मोता बहुआन उदर से भी और मुड़ करके इधर चले जाते हैं बहुआन को अपनी तरफ मुड़ना तो भाई बालक जैसे बनो अब महरज बहुआन बोले नात कहते हैं गोरा जिसने भी राम गादर्सन किया है राम की मोहिनी से वो मोहित हो गया है निए कवार इन शाम गोर सुन मारों तो है आठ नहीं अव देखेगी संदर साथो सुन्मारों आठ नहीं अव देखेड़ी संदर साथो सुन्मारों तो पात नहीं अब देगे की वन दरता दोप तुम्हारा दोड़ करके बगीचा की तरफानी लगे संध्या होने वाले थे राम और लक्षमार गुरु जी के पास में आए संध्या वन्नन हुआ और फिर गुरु शेवा होने लगे रात्री हो गई सो गई अब जब सो रहें तो गुरु जी उफदे सुना रहे हैं और उफदे से सुनते सुनते सुनाते सब की आँखों नीद आ गई और सो गई आप पूरी राते गतीत हो गई है आगे एक दोहा लिखा है बड़ा सुन्दर बिगत निसा जागी लखन आरोन सिखा दुनिकान दुरते पहले ही जगत पती जागी राम सुझान बिगत निसा जागी लखन अरोन सिखा दुनिकान अरोन मानी लाल सिखा मानी चोटी लाल चोटी वाला बोला अब लाल चोटी वाला क्या है बताओ हां मुरुगा और जब मुर्गा बोल गया तो सबसे पहले लक्षमर जगी फिर कौन जगी राम जगी और फिर गुरुजी जा गया और गुरुजी से अग्याली पुजा के लिए पुष्प लेने के लिए जाने लगी समय जान गुरु आयस पाई लेन प्रसून चले दो भाई राम लक्षमर फुस्प लेने के लिए जाते हैं बगीचा में महराज कहते हैं बड़ा सुन्दर बगीचा है और बड़ा सुन्दर सरूवर है उसमें हमेशा बसंत तुद गती हैं और उसमें निरमल जल है तुस्प खिले हुए हैं पक्षी कल रहो कर रही लागी नव पल्लाव फल सुमन सुहाई निज संपत सुर रूख लजाए चाह तक कोपल कीर चकुरा तविहंग नटत कल मूरा और वहां पांच पक्षी हैं कितने पांच अब पक्षियों के नाम बताए एक है पपिया पपिया बोले हमारी प्रजी वासन पपिया एक है कोयल और एक है टोता एक है मौर और एक है चकुर ऌप गसेऊंद की वात्ति के को मानित विलताए किए चाहर है एक पक्षी मौन है हृच हृच है आजा इस पत्रेवर्इब कौन है और जो मौन है है अ रोल्याया इना वह मूर है और जो बत्यार है वह पपिया पोयल तोता और चकुर और यह घह dirigू कर रहा है अच्छा जिसका जो ज्यादा पुरेमी होता ना इसके भारे में ज्यादा बात नीकलता है और मौन होता है अगर है माह अपने वेटा इसे बहुत प्रेम करती है और बेटा की लिए और एक सुनती नहीं हैं मौन हो जाती है और अपने मुख से कोई भी माँ अपने बेटा की बढ़ाई निकलती क्यों को जानती है कि नजर न लग जाए अरे मौरत भवान का बहुत प्रेमिय हिशली वे मौन हैं वो भवान के बारे में बस मौन हैं और नत कर रहा है माली से पूछा आगया ली आगया लेने की वाद में फिर पुष्क लेने लगे लेन दल फूल मुदितमन अब फूल तोड़ा जाता है उतारा जाता है लिया जाता है लेकिन लिया कब जाता है जब कोई सामने कोई बस्तू दे रहा हो तभी तो लिया जाता है लगे लेन दल फूल मुदितमन बड़े प्रशन मन से पुष्कों को लेने लगे ऐसा बताते हैं महराज जब राम जी गए ना बगीचा में तो जो पुष्क खिलने वाले थे वह तो खिल गए शूर को देख करके खिल गए जिन कलियों का खिलने का समय नहीं था राम को देख करके वह भी खिल गए और पेड़ जुगने लगे अपस पर टूट टूट करके गिरी नहीं लगे भवान तो गिरते कोई तो उठाते हैं संसार वालों में एक विशेश्गुन होता जो गिरता है उसे और गिरा देते हैं जिसको ठोकर लग जाए पीछे त्यारों न वो ठोकर मारते हैं और भवान तो ऐसे हैं जिसको कोई संसारी ठोकर मारता है तो भवान तो उसे उठाते हैं भवान ठोकर नहीं मारते हैं बहुआन तो गृतों को उठाते हैं पुस्म तूटू तूट करके गिरने लगी बहुआन उनको लेने लगी अब एक प्रिश्ण आता है यहां बहुआन को देख करके पुस्म अपने आप कैसे तूटे बोले पेड़ वो ब्रक्ष जो है फुलवारी जमीन में और फुलवारी पैड़ो और शीता आपसमें ज्राल आगे फिर दागे आगे और थोड़ी देल के बाद में राम जी दनुस जो तोड़ देंगे और बेवास सीता जी का राम जी के साथ में होगा तो जब राम जी के साथ में सीता जी का विवा हो गया तो ये पेड़ क्या लागे राम जी के क्या लागे ये भगवा नहीं समझे जब सीता और पेड़ आपस में बहनवाई हो गये सीता का विवा राम जी के साथ हुआ तो ये राम जी के ये फेड़ क्या लागे हाँ अब साला तुब इदा देता है और जीज़ा बिदा लेता है इसलिए चोपाई लग दे चाहूं देस चेते फूछे माली गन चाहूं देस चेता है फूछे माली गन लगे मेन तरना कुछी तर्मन लगे मेन तरना कुछी तर्मन एक अधसर काल आखत हम आयी एक अधसर की औहात हम आयी दिमान अधाइए ग्रिश्ड बधाइए पूरी राम गता में तो वाटका हैं कितनी दो एक योगी की वाटका है योगी की वाटका है किसकी वाटका है राजा जनक की वाटका है और बोगी की वाटका है राजा रावड की असुक वाटका है और दोनों का सम्मंद सीता से है यह समझना दोनों का सम्मंद सीता से है अंदर क्या है बोले योगी की वाटिगा में बक्ति और भगवान का मिलन होता है और भोगी की वाटिगा में बक्ति और भगवान का ब्योग हो जाता है अज़र एक बात है सीता जी को पहली वार राम का दर्सन हुआ तो कहा हुआ बगी चा में और हनुमान जी को पहली वार सीता का दर्सन हुआ तो कहा हुआ बगी चा में वो भी तो बगी चाहिए है बाटका है सीता बक्ती है हनुमान जी को बक्ती का और महराज भक्ति को राम का दर्शन हुआ है तो कहा हुआ है वाट कम अब आपको ब्रह्म साच्छात कार करना है भक्ति प्राप्त करनी है तो जीवन को बगीचा जैसा बना लो कैसा बना ले बगीचा जैसा कैसा बुले जिसमें सत्संग की हर्याली हो सेवा की फूल खिली हुई हो आराधना की सांति हो तो बक्ति भी मिलेगी और महराज ब्रह्म का साक्छात कार भी हो जाएगा भगवान भोली नात गहते हैं गोरा उसे समय एक गटना गटी हो लिक्या उसे समय सेता जी गौरी पूजा करने की लिए आई है और संग सते सब सुबल सयानी का वहीं बीत मनों हरवानी सेता जी कि आने से पहले ही मालियों को सुचना दे दी थी कि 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 शोरी जी आ रही है सिता जी आम के वगीचा में आई पहले सरोबर में श्नान किया मजन करसर सकन समेता मजन वाने श्नान लोग कहते हैं पूजा करने से पहले श्नान क्यों किया जाता यह पूजा की पद्धती है सिता जी ने मजन करसर सर माने सरोबर मजन माने श्नान पहले सरोबर में श्नान किया और पूजा कीन अधिक अनुरागा फिर पूजा की है इसलिए पूजा बिना श्नान के नहीं करनी चाहिए और मिज़े अनुरूप सुबह बर मांगा और अपने अनुरूप बर मांगाए राम दर्सन करना हो तो जीवन में तीन बाते साध लो कौन-कौन सी पहली है संतों की सभा दूसरा है सरोवर मिश्नान तीसरा है भवानी की पूजा सीता जी जब गोरी पूजा करने गई है माराज एक सकी से संग बे आई गई रही देखन फुलवाई सकी उनके साथ में एक सकी फुलवारी देखने के लिए चली गई क्यों इसमें कताती है बोले क्या बोले सकी जो है वहाँ राम दर्सन करने के लिए दोड़ गई और राम दर्सन कर लिया और दोड़ी दोड़ी आई सीता से काई सीता ही किशोरी जी पूजा बाद में कर लेना पहले पूजा का फल लिलू पूजा का फल क्या है भगवान पूजा का फल भगवान सीता बोली क्या बात है सखी बोली है किशूरी कल पूरे नगरे में जनकी चल्चा हो रही थी न वे दोनों ही राजकुमार इस बगीचा में आई है और आप उनका दर्शन कर लो जाकर के और वास्ता में वो दर्शन के लायक है सीता बोली सखी तुने दर्शन तो प्रभू का कर लिया पर एक बात बता तेरी आँखों में आँशू क्यों आ रहे है सखी बोली ये आँशू तो उनके दर्शन के प्रेमे में आ गए है जिसे राम दर्शन हो जाए तो आँख में तो भाई छलक आती है सीता बोली तो बताओ फे सखी वे राजगुमार कैसे हैं कितने शुन्दर हैं तब सखी ने बड़ी बिच्चित द्रवात गई सखी बोली कैसे बताओ वाणी के नित्र नहीं है वाणी के नित्र नहीं है और देखा तो नित्रों ने है लेकिन नित्रों के वाणी नहीं है बताओ कैसे नित्रों ने देखा है नित्रों के वाणी नहीं है और वाणी के नित्र ने वाणी ने देखा नहीं है इसका मतलब क्या है बोले इसका मतलब है किया बोले राम रूप जो है ना इंद्धीयों से परेह यह तो जिन्होंने अनवव किया है वही जान सकते हैं अच्छे गुरु जो होते हैं ना परमात्मा की लंबी चोड़ी व्याख्या नहीं करते हैं अच्छे गुरु तो ऐसे होते हैं और शीदे प्रभु से मिला देते हैं। कि आप सक्ही लीए ही किशोरी presented में आप सवयम चलो सवयम जाकर के जर्शन कर लो अब स किट़ेखा उथी और आगे आगे सखी पीछए पीछे सीता है। आगी सकी क्यों है? बोले सकी ने राम जी का दर्सन गिया भी सीता जी ने राम जी का दर्सन नहीं किया और रास्ता तो वही बता सकता है जिसे ने रास्ते को दिखा है अब यहां सीता जी जब गई तो सीता जी के हिड़े में यहां एक चौपाई और आगी महरच सीता जी के हिदे में एक वहाव जाग गया बोले क्या बोले प्रीत पुरातन लखे न कोई एक पुरानी प्रीती जाग गयी है बोले पुरानी प्रीती क्या जागी है बोले सीता जी जब पांच वरस की थी जानि एक वर्स पहले जिस समय बिभाव हुआ है सीता जी का उससे एक वर्स पहले की घटना है सीता जी बगीचा में पूल्या करने के लिए आई थी नारजी मिल गए थे आर सीता ने नारजी को प्रणाम किया नारजी बोले सीता मेरा आशीरवाद है और सुन इसी पुष्व वातगा में तुमको एक दिन तुमारी पती का दर्सन हो जाएगा और उसी वचन को याद कलती हुई नारजी के वचन को याद कलती हुई प्रीत पुरातन लखे न कोई वे पुरानी बात पुराना वचन याद हो गया भगवान बोले नात के तेह गोरा जब सीता गोरी पूजा करने के लिए गई थी उस समय सीता जी ने कुछ आवुशन पहन रखें बही राजा की वेटी हैं आवुशन तोंगें और क्या आवुशन पहन रखें मानस में उन आवुशनों की वारे में लिखाए कंकन के लिए मों और झूने सोनी। कर्दानी कंकर कंकर किंकिन नूपुर दोन सुन करदनी अब पाई जी यह तीन आभुषर पहन रखें सन्नार करके सीता जी सक्यों के साथ में आगे वड़ी रामजी ने शीता जी को दिखा सीता जी ने अभी रामजी को नहीं दिखा है सीता वक्ति है साधना कर रही है पूजा करने के लिए यह राम परमात्मा है परमात्मा सर्कों देखता है परमात्मा ने साधक को देख लिया लेकिन अभी साधक को परमात्मा का दर्सन और महरे रामजी भूले ही लक्ष्मन मुझ कि रखेए मानों इस विस्व जैकर ली निया ऐसा लगता है का मैंदों कि बुझा रहा है और विस्व जय करने इनॅरकत कि लिए चलाएगा तो यहां बेटा करके आया वो काम देए पायल में पायल काम पहनी जाती है पैर में पिता कितना भी करोदी सही बेटा कोई अबराद कर दे और मा के साथ आजाए अबराद करने के वाद में बेटा मा के साथ आए तो पिता कितना भी करोदी सही उसे छमा कर देता है और अबराद बेटा क कर दे हैं और पिताजी को लगजी हो और सीदे सीदे आजा या जाए तो यह ना देंगे कि शीदा तो भई जगत्मा है और आलों में बैठ बैठ टरके वो काम दे वाया थायल पैर में पहनी जाती है यानी वह सीधा सीधा काम राम की तरह नहीं आया और वोले मां के पाउंट पर बैठ कर गया यानि मां के पीछ पीछ आ रहा है तो बहुत वार ने छमागर दिया पर लक्षमन के मन में ये बात बैठ गई भाई या राम ने ऐसा क्यों कहा फिर आगे एक चौपा याती है तात जनक तनयाय सोई रगोर भगत जास तात जनक तनयाय सोई दनुस जग तही कारण होई लक्षमन से काही लक्षमन यह वही राजय जनक की वेटी है जिसके कारण दनुस जग हो रहा है एक कथा और आती है कहते हैं जिस समय राम जी छोटे थे ना चारों वाई सर्यू के किनारे खेले लेते दनसुवान ले रखे थे ऐसे बहुआन से राम ने आख तीर छोड़ा और वह एक गाए में जा लगा गाए लत्यू को प्रत्त होई अब बहुआन की लीला थी अब किस किसान दोड़ा दोड़ा आया देखा गाए मरी पड़ी है और वह एक किसान को पता लगा यह तो लाम के तीर के दोड़ा गाए मरी है वह एक किसान राजा दर्शत के दर्वार में जाकर के द्वाही लगाने लगा महराज तुम्हारे बड़े बटा राम के तीर के द्वारा मेरी गाए मर गई है राजा दर्शत ने कहा ऐसा नहीं हो सकता बोले ऐसा ही हुआ महराज फिर राम को बलाया राम से राजा दश्रत ने कहा हाँ बिटा राम ये सूर्व वन्स है इसमें किसी की इंसा नहीं की जाती है और वो भी गाएं तुम्हारे तीर के दाज द्वारा ये गाएं मर गई है बोले पिता जी असाब धानी पूरा कैसा हुआ है बोले तो भी तुम्हें तो अधरम कर दिया अब यहां लक्षमण को सारा दिया है लक्षमण जाओ उस गाएं का पता लगा कर किया हूँ कहते हैं मैरे जो लोग दाम अलग है अब लक्षमण सीश नाग जो हैं गोलोग दाम में जाते हैं और वह गायक वहाँ पढ़ी है उसके तीर लगा हुआ है आँखों में असुदारा वह रही है और रो रही है अब पहले बता दें कि सब पसुपक्षी एक दूसरे की बातों को मानव आदी समझ लेते थे तो लक्षमन को देखते ही कहा उस गाय ने लक्षमन तुम यहां अकेल तुम्हारे बड़े भाई कहा है तुम अकेले कैसे आए इतना कहते ही उस गाय ने प्रान त्याग दिये लक्षमन आए लक्षमन को देखते राम ने कहा लक्षमन हां भाईया गाय ने कुछ कहा है बोले हां ऐसे से कहा है और गाय ने ऐसा कह करके उन्होंने प्रान त्याग आज जवाब नहीं दिया आज जवाब देरें लक्षवने दराव बोले क्या विया पुली तात जनक तो नहीं आए असोई धनुस जग ती कारण होई यह दनुस्यक उसी के कारण और यह वही राजा जनकी वेटी वही है जो गौलुकदाम में मेरा नाम लेते लेते जिसने प्रणों को थाग दिया पर यह कथा तुलशी बावा ने नहीं लिखिया है यह तो भाई में तो बड़ा अज्यानी ब्रह्मन वालक रहा हूं यह तो गुरुदेव की किरपा हो गही वास्तम में गुरुदेव ने क्या-क्या नहीं दिया मुझे अब लक्षमार जी के मन में यह बात थोड़ी देर पहले जो लाम जी ने कहा वो भी चुभी हुई है कि मनसा विश्व विजय कर ली नहीं मानो मदन दुन भी की नहीं अब काम की चल्चा क्यों कर लें लाम जी क लेता की मन में बात थी अब राम जी ने लक्षमार को बुलाकर कि कहा ही लक्षमार जिनके लहाई नर्य पुरण पीठी नहीं लावें परतिय मनु डीठी मंगा न लहें न जिनकी नाहीं नर्वर थोडे जग्वाही रागवं सरकर सहद सुभावउ मुझे मेरे मन पर पूरा भरोसा है मेरा मन स्वप्न में कभी पर नारी को कुभाब से नहीं देख सकता है राम कहते हैं जो दुस्मन के सामने पीठ नहीं दिखाते हैं किसी पर इस तरी को आँख उठाकर के कुभाब से नहीं देखते हैं और जिनके दरवाजी से कभी विखारी खाली नहीं जाता है ऐसे लोग संसार में हैं लेकिन तेनरवर थोरे जगमाई इस संसार में तो हैं ऐसे लोग पर थोरे ज़्यादा ना है लक्षमण जी ने बात सुनी लक्षमण की मन का समाधान हो गया अब राम जी आगे वड़े उधर सेता जी आ रही हैं और सखे भूले किसुरी जी देखो लताओं की ओट में राम जी खड़ें तो रंती सीता जी ने देखा लताओं की तरफ तो लताओं की ओट में राम का दर्शन हो गया और राम दर्शन करने के वाद में सीता जी ने नेत्र बंद कर गी और नेत्र बंद करके द्यान करनी लगी उधर राम जी को देख करके एक मोर नाचनी लगा और नाच्टे नाच्टे मोर का पंख निकल गया मोर पंख से रसुहत नी की अधर मारा सखी ने सीता जी से का किशोरी नित्र खोलो सीता बोली सखी जिसने राम दर्सन कर लिया उसे संसार देखने की जरूरत नहीं है पूछा है तुमने नेत्र के उबंद की है बोले मेरे नेत्र ने राम का दर्सन कर लिया जिसके नेत्र ने परमादमा का दर्सन कर लिया हो अब संसार देखने की जरूरत क्या रहेगी उन ने वोने कि उलिषीता गौरी का ध्यान करो जो कुछो और राम जी की दर्शन करो सीता जी को यहां बड़ा तुख किसका हुआ है वोले पिता जीके पृति क्या को सुन करके दुख महाँ हो गया क्या दुखो गया बोले मेरे लायक तो ये है लेकन स्वमरी पिता प्रण मन अति छोबा पिता जी की प्रतिक्या है जो धनस को तोड़ेगा वह पती मिलेगा पर मेरे अनुरूप तो ये है इसलिए दुखी है अब स्वयमर तो हो गया अब तो जनक जी की प्रतिक्या की बात रह गई है सिता जी को चिंता हो रही है अब एक सिता जी को चिंता और हो गई क्या चिंता हो ये मालूम है बोले राम जी सुन्दर तो है राम जी सुन्दर तो है पर ताकत कमे क्यों ताकत कमे बोले जब उपस पुच चैन कर रहे न उस समय उनकी मस्तक पर पशीना की बूंदे आगी अज़े हम दुखी होगी एक सखी ने का ऐसी था आप उदास क्यों हो क्या राम जी पसंद ना आए बोले राम पसंद बहुत है पर इने में ताकत कमे है क्यों सकी इनको फूल तोड़ने में पशीना आगए अत्या को होवाँ तो धनस तोड़ना है जिसको फूल तोड़ने में पशीना रहाए वो धनस को कैसे तोड़ेगा अर्थात लगता है धनस नहीं तूटपाएगा पर सीता जीने गोरी पुजा की जै जै गिरवर राज की सोरी जै मही समुख चंदर चकोरी जै गजवरन सडानन माता जबत जनन दामेन दोत गाता नहीं तबाद मत अवसाना आमेत प्रभाव वीद नहीं जाना भाव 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 पराव कारन उस्तर लोहन सवस विहार मौर मनूरत जानों नीके मसर सदा और पुर सबही के अब सीता जी बर्दान मांग नहीं मंदर में कड़ी गड़ी महराज सीता मांग रही बर्दान मंदर में ठाड़ी ठाड़ी सीता मांग रही बर्दान मंदर में ठाड़ी ठाड़ी मंदिर में तारी तारी labor आए मंदिर में तारी सीजलमानी तारी मंदिर में तारी तारी जानवत मिया के आए हो दोरी मिया के आए हो जो राजा जनक में जाएगी उसके किता हमारी है जो राजा जनक में जाएगी उसके किता हमारी है आपको प्राइब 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 आपको प्राइ आजी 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 दाहानी दी दर्गाने मंतिर मेरे ठाडी ठाडी आजी अजी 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 बारों पेला याजी कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो कर दो मन्दर में थाड़ी थाड़ी था आग जेई together मत्र में थाड़ी था अन्दर में थाड़ी था महरत मुपती मेर ने स्री रामि만मा धाड़ी थाया मंदर में थारी था तो ऐसे कहने लइश्ट किसे हस्वेंड हमारा कैसा हूँ पोकेट में जिसके पैसा हूँ लम्मी जिसकी हाइट हो गुशी काभू लाइट हो और सासुषी जब मेरी फाइट हो तो कहे जानू तुम्ही राइट हो मुकुं पतिय मेले श्रीराम मंदिर में थाड़ी थाड़ी सीता मांग रहीं वरदान मंदिर में थाड़ी अर सीता की प्राइट्फना सी गोरी मया प्रेम की वस्में हो गई है और गौरी मयाद जो है उनके गले में जो माला पड़ी है वह है मेरच गिर गई है और मूरती मुस्कर आ गई है लिखा है बिने प्रेम बस भई भवानी अधर इक बात है पूजा करते करते हैं अब मंदर में पूजा कर रहे हो और अगर्वत्ती लगाई वो गिर जाए जलते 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 या भगवान की स्री अंग पर कोई भी पीताम मर है कोई भी उनका अंग का कोई भी आभूशन है वह गिर जाए उनके के लिए माला है उसमें से पुष्प तूट करके गिर जाए तो समझ लेना आशीरवाद मिल गया है खसी माल मुरत मुस्कानी मुरती मुस्कार आ गई है माला गिर गई है और कहा सोनसिय सत्य सेस हमारे तूजह मन का मना तुम्हारी सिता मेरा आशीरवास में तुम्हारी मन का मना पूर्ण होगी लेकिन सीता जी ने पैर पकड़ रहके पैर नहीं छोड़े फिर मा ने अपना आशीरवाद जारी रखा वरदान दिया सीता कामणा तुम्हारी पूढ़ोगी और ये चार आशीरवाद दिये चार वरदान दिये नारज्य के वाणी सत्य होगी असत्य नहीं सकती नारज वचन सदा सूचछ छाथ फिर नहीं चोड़े और परकार जिसमें तेरा मन लगा ओआ है वैं तुझे पतीप्राप्त होगा फिर भी पार नहीं चोड़े पिर कया करुणा निदान तुमारे पती होगे मन जाए राचे व मिलाई सोवर सहज सुंदर करुणान दान सुजान सील सनेह जानत रावड़ू ए भात गोर असीस सुन सिय सहित ही अरसितली तुलसी भवानी पूझ पुझ पुनपुन मुदत मन मंदर चली जान गोर अनकूल सीह ही अरसन जाय के मंजल मंगल मूल बाम अंग शीता जी का वायां द जो है नत्र फडकनी लगा अब बाया वाई आंग फड़कनी अच्छ अधुळे हु आँछ अब इसके बार में आगी राम लक्षमन शीता जी की चल्चा करते करते गुरू जी की पास में पहुंच गए और गुरू जी को प्रणाम किया गुरू जी ने आशिर्वाद दे दिया सुफल मनूरत हो ये तुमारे अब एक बात है ध्याम देनी जो क्या है राम जी ने सीता गो देखा सीता ने राम गो देखा है अब लक्षमन जी उनके साथ है तो गुरू जी को कहना चाहिए था कि सुफल मनूरत हो ये तुमारा या तेरा लेकिन तो बहुवचन में सुफल मनूरत होई तुमारे तुमारे में तो दौन वागे नहीं आगे कहा कि तुमारे मनूरत सफल हो जाते है इसका मतलब क्या है भोले जब राम जी ने सीता गो देखा और सीता ने राम गो देख लिया और सखी आई हुई थी उन सखियों में राजा जनक की बेटी उर्मिला भी ही और उर्मिला ने लक्षमन गो देखा और लक्षमन ने उर्मिला गो देखा आनंद कंद भगवार निकी जय हो आई सुनाए जाए बड़े भाईया को भ्यावो चोटो भाईया संग चलो जाए देख ले बुलिए भाईया को जोड़ाई और मेरो ते रही है तो सुफल मनोरत हुए तो मारे राम लखन सुन भई शुकारी भोजन आदी हुआ फिर बिस्लाम हुआ ग्रोजी ने प्राचिन प्राचिन कताय सुनाई लगे कहन कछो कथा रसाला प्र संजा ओगी संजा करन चले दो भाई और संजा के बाद पर मारा चंद्रमा निकलाया बागी तर्वारी टेल है प्रविचारगी ना ना या चंद्रमा में तो काल नम सीटा में तो कु दागी नैं भ prim लिभी सीटा का चतर तो इतना पावन और प्रेविचार गिया अरे सीटा के समान सुनदर ये चंहन मनीजोशता है क्योंकि चन्धरमा का जन्म समृतिर से हैं और विश्का जनम्दी तो समत्र से है और ये चंद्रमा और विश्कों ने दोनों भाई भाई हैं तो चंद्रमा ने अपने हिर्डे में अपने छोटे भाई को इस्थान दे रखा है ये चंद्रमा का दर्स FER्शन खट्सक करना चाहते विश्का दर्सान को कोई नहीं चाहता इसका मतलब है मानो कह तुकितना वी गलत स Buddhasrice नहीं लासई तो कितना भी जहरी लासई तेरा इस्तान में रहरे में हैं वास्तम में ऐसा बहाव जब आ जाए ना भाई भाई की अंदर तो फिर राम का था समन्द को बड़ा सुधारती है और फिर मन में विचारा है अरे चंद्रमा तुम दिन में मलिन रहता है और या चंद्रमा घटा वड़ता भी है और चंद्रमा बिढ़ाई को बहुत दुख देता है सीता के समा सामने तो यह चंद्रमा फिका है फिर गुरु शेवा की सब सो गए अब इधार धनुस बंग होने की कथा की तरफ चलते हैं महराज बालुमे की रामाणे में कथा आती है राजा निमी के पुत्र थे देवरात और देवताओं ने देवरात को एक धनुस दिया था जिसका नाम था सिभ धनुस और कहा राजा तुम इस धनुस की दिखवाल करना इसी धनुस को इसी धनुस की दौरा बोले नात्र ने तपरासुल नाम का जो रागश स्ता उसको मारा था पुराणों में कथा और आती है एकवार राजा जनक ने भगवान सिभ की आरातना की बहुवान से प्रगट हो गए बहुवान सिव ने राजा जनक से कहा ही जनक आप क्या मांगना चाहते हो जो मांगों के मैं दे दूँगा तो राजा जनक ने कहा महराज मैं उस्तत्तु का दर्सन करना चाहता हूं साका रूप में उस्तत्त का दर्सन करना चाहता हूँ जो दर्सन करके आप मखन हो जाते हूँ साका रूप में ब्रह्म का दर्सन करना चाहता हूँ संकर भगवान बोले ही राजा तुमारे यहाँ पर मेरा एक धनस रखा है और आप उसे हो धनुस को नित नियम से पूजा करो उसकी और आपको कोई जाना नहीं है जिस तत्तु का दर्सन करना चाहते हुआ ही तत्तु एक दिन तुमारे यहां आ जाएगा और इतना कहकर क्रिशंकर रभवान अंतर जानोगे राजा उसे धनुस की नियम से पूजा करती है रोज पूजा चलती ही नियम से एक दिन गाजा जनक कहीं बाहर चले गए इधर सीता एक दिन मरच बाहर चोका लगा रही थी मन में विचार आ गया सीता की जहां यह धनुस रखा था बोले सब जगे चोका लग जाता है यह धनुस के नीचे का जो इस्थाने बेना चोका के रह जाता है सो चोका लगा रही थी और बाएं हाथ से ऐसे उस धनुस को उठा लिया और धनुस को उठा करके उस धनुस के नीचे चोका लगा दिया और फिर जैसे उठाया हुए से कि वैसे चोगा लगाने के बात ने रख दिया उसी समय थोड़ी देर के बात में राज जनक आगे राजा जनक को पता लगा अरे ये धनुस तब इस्थान के इंपर छोगा किशन लगाया यहां तो चोका लगता ही नहीं था, यह धनुस तो बड़ा भारी है, इसको किस ने उठाया, पता लगा, यह तो बेटी सीता ने उठाया, राजा जनक ने सोचा हुआ, यह सीता कोई साधारन बेटी के रूप में नहीं आई, यह तो वास्ता में कोई सकती है, जिसने इतना देगा, मैं उसके लिए ही अपनी बेटी का बिवा करूँगा, सोचा यह तो सकती है, सकती के लिए तो कुछ सकती वान चाहिए, जिसने धनस को ठालिया, वो सकती तो बिशे से है, और जो इस धनस को तोड़ देगा, परिक्षा हो जाएगी उसके, वो ऐसे कम नहीं हो सकता ह उसके साथ में अपनी बेटी का बिवा करूँगा, अब तो मारच धनस यक प्रारम हो गया, धनस यक चलते चलते एक वर्स हो गया, बहुत से बड़े बड़े राजा आये धनस तोड़ेने के लिए, लेकिन धनस तूटने की तो चले क्या है, हिला भी नहीं है, और आज धनस जी ने गुरु सतान अंद्र जी से कहा है, गुर्देव, आप विश्वा मित्र जी से कहो, कि राज गुमारों को लेकर की यहां आए, यगी साला में, सतान अंद्र जी ने विश्वा मित्र जी से कहा, विश्वा मित्र बोली रागव, चलो, राजा जनक ने, हमको यग आप में बुलाया है चलो देखते हैं विदाता नजाने किसको बढ़ाई दे विदाता किसको बढ़ाई दे लक्षमान सुनकर करके यहां खूब हसे और बोले महराज बढ़ाई तो उसे मिलेगी जिसके उपर आप जैसे संत की किरपा होगी बढ़ाई सबकों नहीं मिलती जिस संत किरपा होती है बढ़ाई उसको मिलती है लक्षमान जी का संकेत राम जी की ओर था और राम जी भी समझ गई विस्वा मित्र लक्षमान की साथ में धनस मंडब में पदारी उधर पूरी जनकपुर का पूरा समाज नर और नारी सब वहां इखटे हैं और सब राम दरसन के लिए दोड़ पड़ें जाके रही भावना जैसे भूरत तिन देखी तैसी भावना के अनुसार भगवान ने सब गोदर संदिया जनक जी ने राम लक्षमान जी विश्वा मित्र जी को एक विशुष्ट मंच के उपर विठाल दिया है वे वी आईपी कभू को वह सौह जा है वो नालायक क्या माह नालायक और मूर घानंद होते हैं अरे किसी में कोई गुण है तो उस गुण का वखान की आ जाए तो वह उसकी तो योगता दरसा दरसा ही जा रही है अब गले में किसी के बीवी आईपी या वी आईपी कार्ड पढ़ा हो अब देखो ना राम जी ज संस्ति पुण not facility नियके साल हमें हैं रंग भूम ड़भी न आरखो यह बहुत ng जब ज़र कोदारें हो दूत 51 किया तो देख मोही निर्ड3 क reduces और गयां सिता जी कि जाती है लिए नार न भी नारी छवुट नर और ऑर नरी मोही तो लिए มार्व nee tomo आएयआ के उपर मोहिद हो सग्तीlight नारी नारी को देख कर के कभी मुहेद नहीं यहां रूह झा रूप देख मोहे नर नारी सीधा जी जब आई नर तो मोहित हो गई लेकिन नारी में मोहित हो गई पन्नगारिय चरितनूपा आगी चोपाई ना नार न मोहिनार की रूपा पन्नगारिय चरितनूपा पन्नग माने उता साप अरे माने दुस्मन और साप का सत्रु कोने गरुण माराज यह है गरुण जी जो है काम विश्यक मोह है अब आगे चले प्रतहारी आए गोश्णा की माराज की गोश्णा आए अरे राजाओ तुम बहुत बड़े बल सालियो आपकी वो जावाओं का बल चंद्रवा की समाने लेकिं सिवधन सुभी बड़ा कठोर है वे तो राहू की समाने नप बोजबल बेदु सिवधन राहू कठोर विदित सवकाहू भरे करवाद उठी अकुलाई चले इस्त देवन सिरनाई तामक ताकसा तक सिवधन धरही उठैन कोटे भाते बलुकरही जिनकी विचार कछूमन माही चाप समीप मही बन जाई तामक दरें धन मूडन रप उठैन चलही लजाई मनों पाई वटवावल अधिक गरवाई ऐसा कहते हैं बड़ी बड़ी राजा आई धनुस उठा नहीं हिला नहीं और ऐसा ही वड़ादें जन राजाओं के मन में सीता के प्रती पुत्री वावत्था वह राजा धनुस के पास नहीं आई मुरख राजा उन्हें धनुस उठाया मगर धनुस उठा नहीं पाई राजा लजी तो करकी वहां से मरेच चले जाते हैं लेकिन धनुस और वारी हो जाता है भूप सह से दस एक एंबारा लगई उठाव नटरे नटारा लगई नसम्मुस राजन के से कामी वचन सती मनुझे सी जैसे कि सती नारी को कामी फुरुस के वचन सती नारी को जैसे नहीं डिगा सकते ऐसे वह धनस तूटने की तो चले क्या माराज हिला भी नहीं सावर्णप भाई जोग उपहासी जैसे बिना वेराग सन्यासी हो जाता है वैसे ही सब राजा निंदा की पात्र होगे राजा वड को साइद विदाता नहीं जन्म नहीं दिया है राजा जन्म को चिंता होगी दीप दीप के भूपत नाना आये सुन हम पर जो प्रठाना कहते हैं महरच यहां रादे स्याम जी की द्वारा वरणन किया दीप दीप के ना जाओ अब किसे कहें बलसाली है अब किसे कहें बलसाली है अब हम तो ऐसा लगता है बत्वीरों से खाली है कि आलता है इस प्रठुई पर चत्री नहीं रहें तो इस scholar की व्यवस्ता नहीं करता वीन वहीन महीं मैं जानी लिखाना विद वेय्दै विवा ανα लगता है मुझे बैदेही का विवाई नहीं लखा है मेरी वेकी क्वारी रह गई भाई गड़ बढ़ है यदि दनुस ना टूटा तो गड़ बढ़ होगे ऐसा लगता प्रत्वी पर अब छत्री नहीं रहे ये ग्यात मुझे पहले हो जाता तो मैं दनुस यकी की विवस्ता नहीं कराता लेकिन छत्री वाँ बैठा हुआ था कौन लक्षमान त्रोलन आ लेया और रादे शाम जी ने वरनन गिया या गुमीर रामजी के होते हमारा अलोचितवाणी केहडाली है अलोचितवाणी केहडाली है जो सब रहें चुबते हैं बतली वीरों से खाली है यह सब उदय में चुबते हैं दन्वीरों से खाली है एए राजा जना कहीं जना के जस अनुचत वानी बिक्त वान वागुकुल मनी अरे राजा आमने सब्त को वापिस लेलू काचे घरजे में डारों फोनी सगों मीरों मूल लग जिन तोड़ी गन्नागी तरह तोड़ दूँ तो मने यह क्यों कह दिया प्रद्वी पर छत्री नहीं रहें छत्री तो यहां ऐसे ऐसे रहें हैं तो एक दनुष्की तो चले क्या ऐसे हचार हो दनुष्की तोड़ दो राजा जनक ने कहा महराज इतने वड़े छत्री बनते हो तो दनुष्को तोड़ दो ना तब मालूम पड़ेगी तुमारे छत्रापन के लक्षमण बोले अब तक तो मैं दनुष्को तोड़ देता लेकिन विभा का नम्मर मेरा नहीं बोलो जैस्री राम है और जब तक दमसु नहीं टूटेगा तब तक सीता डाइक किसको वरण करें भटिक तो तूटना चाहिए दनुष्के अंकार का पतिक है यह एंकार तूटे तभी तो बंद लगण करें एंकारी को वक्ती नहीं मिलती है भक्ती को पाना है तो एंकार को निकालू अब तुम्हारच बड़े बड़े राजा आए लेकिन धनुष तूटा नहीं उसी समय सक्षियों ने आपस में बचार किया अरी पहन अब राजा को कोन समझाए अब राधि स्याम जी वरणन करते हैं ए सक्षिय इस समय राजा तो उठकर न कोई समझाता है उठकर न कोई समझाता है ये भालक तो इस योग नहीं जो धनस तोड़ने जाता है अब माहराज आपस में बाति करनी लगी कहत सुने ना सुनमी जवेहना एन पह धनस उठेना ये तो बालक तनस का ठोड़ बड़ो वारी है ये बालक है इधर सीता जी हां हां कि महराज व्याकुता बढ़ने लगी मानी मन मनाव अगुलानी ओ प्रशन महीश भवानी गननायक वरदायक दीवा आज लगी की नीक तुरसीवा प्रशन में और मन ही मन हां सिर्व जी की प्रावट ना करती है बेनती सुनों सदांसे वं मूरी करण चाप गुरता अते थोरी विश्वा मित्र जी एक टक देख रहें लक्ष्माण जी आनंद में जनक जी संगा में सुने नाचंता में अभवानी राजा इर्शा से देख रहे हैं और नर्णारी पुस्मों की इमारत अपने पुन्यों का फल वांग रहे हैं ऐसा बताते हैं मानस में दनस को राम नहीं तोड़ा और किस ने तोड़ा बोले जब राम जी आए है तो चाप समीप राम जब आए नर नारी नसुर शुक्रत मनाए नर नारी जितने घड़े उन्होंने आपस में कहा अरे हमें विदाता हमें ही प्रवु हमनें संसार में कोई पुन किया हूँ तो और हमा, उस हुस्त का अभल आप हमको देना चाहओ तर प्रभु उस पुन्रका अभल आप हमको मत देना वोवले ow उस पुन्र का पल तो हमारे स्री राम को देंगे लेन विश्वा मित्र जी की आक्या पाते ही महराज राम जी आगे वड़े हैं पश्द्पाडना स्लागव उताए दनुली ना है पड़े मैं लेटी जड्यावत जेचांत गाने हाह उनला मकाले घिसात ऑटाडे जिसन राम माढ शेतन थोरा भरे मोण दोर जोरा मारच दनश टूट गया और जिस समय दनश टूटा है बालमे की रामायन में सीता स्विमर की बात बड़ी शुक्षम लिखी है बालमे की रिशी कहते हैं पस्षताम नसल सानाम बहुनाम रवननना आरोप यत सदर मात्मा सलील इवतत दनौ जिस समय राम जे ने दनश तोड़ा है उस समय हच्जारों राजा खड़े हुए थी और राम ने महराज खेल खेल में ऐसे रोंदा चड़ाया और धनुसों फूट गया अच्छा इक बात है धनुस किसका बना हुआ है बज्ज्र का डोरी किसकी बनी है अब बज्र मजबूत होता या रेशम मजबूत है रेशम हलकी है कम जोर है या बज्र कम जोर है बोलो बज्र तोटनी चाहिए थी डोरी जो कम जोर है लेकन जो मजबूत है वो तूट गया कैसे तूटा अब चौपाई पर जान दो ले तो चड़ावत खेंचत गाड़ी काव न लखा दे के सब ठाड़े धनुस को लिया चड़ाया धनुस को उतार करके रखा जाता है यह चड़ा करके लख दिया तो लचक खत्म हो जाएगी उतारा जाता है फिर धनुस को लेकर के चड़ाया फिर खीचा तो डोरी किदर गई राम जी की तरफ धनुस किदर गया कितने भी कमजोर सही आप राम की तरफ जखोगी राम की कता की तरफ जखोगी डोरी की तरह कमजोर होते हुए भी तूट नहीं सकते हो और राम से दूर वागोगी राम की कता से दूर वागोगी बच्च की तरह चाहे मजबुत क्यों न सही धनुस की तरह ही तूट जाओग अब इसके बाद में कहते हैं धनुस के साथ बहुत सी चीजी तूटी है राजा जनगजे की संका तूटी है जब धनुस तूटा है सुनेना राने की चंता तूटी है जब धनुस तूटा है अव्मानी राजाओं की इंकार तूटे है धनुस तूटा है तो सीता जी का भीयोग भी तूटा है और जब धनुस तूटा है तो लंका में वेटी हुई मंदो दरिये उसकी चूडियां भी तो कैसे सचनर रखें और कि शूर को जैसे लक्षमांद जी किसे में ऑझ जी की तरफ देखना एक किसे देखने है जैसे और नदुद देखता है कि शूर अजूर का था चौक प्रेंद साथ कहसा हिस्ट्र उप्र में। cheg स तोटा भाई बड़े भाई के मुख की तरफ ऐसे देखता देख रहा है जैसे चकूर का बच्चा है दनने हैं लक्षमण का प्रेम ना चहें गावद विवद वदूती वारे वारे को समान जलिलूती इसके वाद में सिता जी जैमाला लेकर के आती है अब जैमाला पहना ही नहीं जावे सीता जी छोटी है और राम जी बड़े अब ध्यान से सुनना सीता जी धरते पर खड़ी है राम जी चोकी पर खड़े है राम जी की सिर पर मुकुट ओर है सो महराज और वी कारण है बोले क्या सुनत जुगल कर माले उठाई प्रेम भी वस पहराई न जाई लेकिन खुसी जादा है प्रेम के कारण वह काम नहीं हो रहा है सीता जी माला पहनाना चाहती लेकिन पहना जी नहीं जावे सीता जी ने लक्षमन की तरह देखा भाईया कच्छू साहता कर दो बोले का साहता करें बोले तुम अपनी बड़ी भाई से कह दो वैसर जुगा ल अब लक्षमन जी ने साहदा किया बड़ी भाई लक्षमन जी भुले ना ना बोले क्यों गोले पहलो पहलो देने आजी जुगाबे भले आदे मिं धिरो जाना जुगन उपढ़े करें को भलो जैस्री राम भाई फिर अब राम जी के गले तक मारा हाथ नहीं पहुचते कहते हैं फिर सीता जी ने लक्षमान की तरफ देखा भाईया एक काम करो बोले कहा तुम तो सी सिनागो प्रतवे के आधारो एक साहता कर देओ बोले क्या बोले जाम मैं खड़ी हूँ ना उपर गुकल देओ मैं अपने आपड़ी आजाओं माला डाले दूंगे लक्षमान बोले मैया तुम तो कम पड़ी लिखी दीखो बोले क्यों बोले में जब धल्ती को उपर उठाऊंगा तो राम भाईया वाली धल्ती का गड़्य में जाएगी बराबरी तो ठेंगे अब ये सेना वेनी सीता जी की और लक्षमान की होती होती बात गुरु जी ने देख लिए बड़ी बुड़े उनको ध्यान बड़ो जल्दी चलो जाए अचा हम जाएसे तो ने जाने बड़े बुड़े देखना है रहे पर बड़े बुड़े बड़े एक्सपर्ट हों अब उनने देख लिए आव गुरु जी बोले अरे लक्षमान यह काहर हो ऐ कासे ना वेनी है बोले गुरु जी कछू बात ना रहे बोले कछू बात तो है बोले मैया यह कह रही है कि जहां में खड़ी हूं वार धर्षी को उची कर देख अब गुरू जी बोले तो तो पका जोर पर हो तासी वी अची करते है लक्षमान भोले घुरू जी तुम्हारी बुद्ध्ध सथ्या कि तुम्हारी वाकल को काम नए करें बोले क्यों बोले में धर्ती को जब उठाऊंगा तो बरावरी तो टी गुरुजी बोले लालत जाब आते तुम्हें बूलिगो अच्छा अब लक्षमान जी ने सीता जी से की बात कही हिमा देखो भाईया अभी गर्दन जो कहा लेंगे पलतों में एक सक्षीन ते कह दो बोले का बोले न और महराज कैसे गीत गाया सकी गीत गाने लगी हे राम जी थोड़े जुग जाओ यॉड़ आता जोड़ि नाता जोरी नी हम दी जोड़े जिखे किसी विधाता की संदर खड़ी है यहां हमारी बर्दी बर्दी है संदर बोर सरी जो संदर बोर सरी अली हम भी जो देजी जो पीजियों संद के रखोडी अली हम भी जो देजी पीजियों संदर खड़ी वेखे तोड़ी तजनकती सोची रामचन्रमप चंद्रचकोडी बोडे तकिनियांची ठली हम्री जोडी फोड़ी तकिनियांची गुरे गुरे हाद रवे सोहे जर्वाला जीत कुटाओने के दसरस के लाला रभा करहो मतिकी नजी हमरी छोडी एक पिश्टी अज़त रप्रोडी नजी हमरी छोडी सख्यों ने कीत गाया राम जी का दिहान गाने पर गया अज़ा जो दूला हुए न और जब दूला बन के जाए सश्राल में और सखी गीत गां में दूले का दिहान जरूर जाता है गाने पर कच्छु मेरे बारे में तो नहीं गायरी अब राम जी का ध्यान गया गाने के तरफ और लक्षमान जी मौका देख रही थी और लक्षमान जी धेरे से उठी और राम जी के चरणों में साष्टांग दंदवत प्रणाम करनी लगी सिता जी मौका देख रही थी और मरज राम जी लक्षमान को उठाने के लिए जोकी सिता जी मौका देख रही थी और माला डाल दी बोली सितापती राम चंड़ भगवाने के जाए अच्छा एक बात है माला डालने की वाद में जाए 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 आरे बात देखो तुमार ओवार फिर करवे के लिए संदे ना रही है सच्दानन बहगवाने की आदेख बात है माला जब डाले दी जाती है तो वह करन्या क्या करती है फेर मालूर महां नहीं मालूर ए भगवान तुम कहांते आए की जप्टा रीम अरे जब माला डाले दी जाती है तो वह प्रदापती पिजु थ regulation ताके चरण छूती है अब सखी सीता जी ने चरण नहीं चूए एक सकी ने कौनी हमारी सीता ओं आप सीता बूली बोले क्यों बोले में महालो में क्या मालो में बहुत मतिय अगत्य शुरत कर नहीं परसत पगभाँ मुझे मालों में इनकी रज में कोई जादू है छुझे मकईद निके चलड़ पत्थर की सिलां से लग जाते हैं तो पत्थर की सिला नारी वझे अर मेंने पैन रखिया अंगोठी इसमें लगा हुआ है डायमड में इनकी चलड़ ऑक यह और यह ऐसे गहोम गई पैड़ से लग गया और यहां अगोठी में दूसरी प्रकट एगी तो फजीतों मेरों बने जाएगो बोलु जैसे ए अ एसे यहां आज की ज्ञान सक्ष्ट को ही विराम देंगे शेश्ट्रा कल की सप्र में करेंगे कल बहुआ परसराम और लक्षमर जी का सम्माद उसके बाद में भगवान स्री राम और सीता जी का विवार और फिर उसक जाएंगे फिर वहां क्या आनंद जब बहु आती है तो बड़ा आनंद मनाया जाता है यह सब इस आनंद का डवल आनंद कर लेंगे बोलो जै स्रीराम आज हमारे वहिया सिरुकमार जी जनों ने कुछ समय पहले शास्रम में कथा कायुजन कराय था वह भी पधारे हैं और उनक साथ उनके मित्र भी पधारे ब्यास्पीट की तरफ आएंगे और इसके साथ साथ भाई अमित जी ठीक बहुत बहुत आशीर बाद अब कुछ लोग मुझसे मिलने के लिए आए गुए हैं यद मैं ब्यास्पीट से उतर करके समय दूंगा तो मुझे बहुत देजी लगेग और भहिया वंटी जी जो मनुझ मेटिकल इस्टोर से पदा रहे हैं बोलो जै स्री राम आप बता दूंगे जैरादी कथा इसलिम ब्राजमान सभी भग जुनों को जैश्टी कृष्णा जैश्टी राम आज की ज्यान शत्र में आप सभी वक्तों ने पूझ गुर्दे भगवान के मुखारविंद से बहुत ही सुन्दर सुन्दर कथाओं को शिवन किया कल की ज्यान शत्र में पूझ गुर्दे भगवान के मुखारविंद से यहीं से प्रारम करते हुए दसरत जी के पास जनक जी का दूत वेजना आयोत यहा से बरात का प्रस्थान बरात का जनक पुर में प्रवेज बरात का अयोत ध्या लोटना राज अबसे की तयारी सरसुति द्वारा मंतरा की बुद्धी फेरना से समय रहा तो आगे की कथा को विश्वन कराएंगे समय का इसे ज्यान नखें, ठीक समय से ही कथाप प्राण डालने बढ़ा रहें, जहिष्ठी कृष्णा, जहिष्ठी ग्राओं. कितना सूर मचाते हैं आपकी सूर की मालूम नहीं पड़ता है, मन में जब आवे जब चले जाएं, मन में जब आवे जब आजाएं, इनको मने के बबाले हैं, और फिर सुने होना है का होगी. आए हो, हनवान तलाले के, आब में चार घंटे काता केता हूं ना, तो कोई नो कोई मिलने के लिए आजाता है, अब में उन से फिर मिलू बाद में, इसलिए पांच मिल्ट इसी समय, थ़ड़ा उन से बात कल लो, जहांगिर पर बुलेंग सर्षर से कोई आएं हई है, जहां को वाइक दे दू, कहा रहते हैं आपड़ोग जहांगे पूर रहता हूँ करश्ट क्या आपकी कि बस क्या नाम हैं आपका हैं अमित कुमार प्यार से संजु कह रहेprit हैं आमित कुमार नाम है अच्छ, अमित, समय आपका सुवे की भीला का है, हाँ जे, दो बज़ कर प्रेतिस मिनट का, जनम का, नहीं, राद को, सबानो का, सबानो का, राद का, कहा रहते हैं अब, जहांगे पूर रहते हैं, आपका अभी आई, सारे चारोजी आया है, सुभय आया, अखे, अब सारी चारोजी आया है, कौने साण काबड़ते हैं अब का, तो बज़ा हो गया हो गह एratos इजबर रहोगा, आपकी साथे हैं जन्मितिति पिचेत्तर है जी चार तारीका है नई चोध है आठ चोध है आठ गलत आ रहे है जन्म समय क्या बताया पर सब्सक्राइब गड़ नम गलत आ रहे है आपकी गरवाली का नम रचना है क्या जी अब आई नह लेहर माइक पास में रखो है जी अब दुकान करते हैं जी दुकान नहीं चल लएँ जी गाते में जा रही है जी आपको किसी ने सक ड़ा हुगा किसी ने कुछ करा दिया है जी बदबाद दिया है जी ऐसा कुछ नहीं है जी आप नरंदर के वेटाएं क्या जी रत्न देवी कोने आपके मम्मे और हजारी लाल के पोते हैं आप नए नए होती लाल हाँ सुरी होती लाल देवनामे क्या है नाम पूरा क्या है अपका अब संजु कह दे रहे है नाम अमिट कुमार पत्वामा अनन नाम से है बच्छ चौरानवे एक सो चार उन त्रानवे एक सो सत्र मोबन नमर अपका जी आपकी बरकत रुगी हुए है जी एक आप दातु का एक कच्छवा मगाले आप जी दातु का एक कच्छवा आता है बोले करके दुकान पर रख दो बीच तिन बाद हमें फोन मिला लेना किस दातु का जी कोई दातु पानी में या कैसे नहीं अपनी दुकान पर रख लो पानी में रख का या कैसे रख लो किसी भी दातु का, मैं तो कहता हूं, सोने का बनवालो कोई दिक्कत ना, आपके करपाओ की लिए, एक किसी भी दातु का, एक कच्छवा बनवालो और उसे वहां रखो, ठीक है जै, दुकान में किस्टी का रखना है, कहीं भी रख लीजिए, बीच दिन बाद हमको फोन में ल करें, करेंजिए, बीच क्या था। कच्छब कोई दातु होनी चाहिए हम अमेथ को ने एक और अमेथ अच्छा दो दूआ अमेथे अब भी तो अमेथे अच्छा आप अमेथे बढ़े चली बढ़े आप बढ़े एक तारी कावड़ थे क्या आपका हाँ जी कहा रहते हैं आप पहले कभी मिले हो में जूट मत मुलना सच मुलना कभी नहीं मुझे तो याद दी है यह पुछना चारों को इंट्रोड़क्शन परचे हुआ हो कहीं इंट्री हुई लिखा पड़ी कहीं भी नहीं बंदावर में ले हो यहां में ले हो कथा में में ले हो कहीं लिख करके दे दिया हुई पक्का पक्का गुर्जी बगवान की दरवार में अपका हाँ बिल्कुर्जी एक तीन एक आशी का पड़त है आपका दो बजकर ते तीस मिनट का होगा दो पस्पन नहीं दो ती तीस का है दो पस्पन गुर्जी गलत है ना आपका हो सकता है बिल्कुल और रुग जाओ पता लग जाएगा स्वार देखना अपना प्रभाती कोने है मम्य है मेरी दो बजकर ते तीस मिनट पर जनम दिया प्रभाती ना ठीक है अब प्रभाती जो है प्रहलाती जरवाली होगी हमें गलत मत बता हो तो पत्नी है रासी का जनम है हाँ पक्का 28-10-83 का होगा जोती नम है उसका बेटा आ रहा है क्या बात है अब तो पास है गें भाई वो तो लाला ने थोड़े गड़ बड़ करते हैं आप अपनी फैक्टरी का भशी जानना चाहते हैं हाँ गुर्जी आपका स्वास्त कैसा रहता है बढ़िया रहता है फ़र अपनी नम है यह साथ तोड़ा डीला ने थापकी इसकी इसकी प्रॉब्लम है थोड़ी सिचे बाकि कोई दिक्कत नहीं है जो पर इसकी तचा की हाँ वाइट स्पोर्ट है अजिए कितने इस किस आलगी है इसका नाम बदल दो ठीक है आपके परवार में और किसी यह थे नहीं यह कोई प्रोलम नहीं थे अभी भी दादी देड की तुमने नहीं दादी नहीं देखिए गन्नी देवी मन्नी देवी हाँ उसके भी तो थे वैट इस्पॉर्ट मैंने तो मतलब मुझे नहीं मालूम मैंने मन्नी देवी के वाइट एश्पॉर्ट थे जो शुकुदेवी जी की घरवाली थी दादा जी है अँग अँगे थी उनके भी तो भाई सशुराल में नहीं हूंगे सशुराल में भी मुझे आइड़े नहीं कि अरे वनसल गोत्री में भी आई तुम वो तो पता है मुझे अरे सुरेश के घर में भी आई हो हाँ गुर जी सुरेश को ने है सुरेश जी है लो यह उपाय करो फोटल पर आओगे हमारे पास जब ठीक हो जाएए आपका प्रेक्टरी का भविस्तमारा बढ़िया कोई दिकत नहीं दवा का आप ब्यापार करते हैं पहले ट्रेडिंग की थी आपने दवा की अब मैनुफेक्शिंग शुरू कर दिया अपने थोड़े आइटम मनाते हो हाँ मैक पर बोल दिया करो ले लिया करो भई अब तो किसी को नहीं पूछना भी आपकार से आएए जैपूर से हैं अपी जैपूर से कहा रहते हैं जैपूर जैजावान गोलोनी में जैजावान गोलोनी कुझ भी आरी है हाँ जी साब औरे तुक्का लगे जनम ते थी मालूम है एक जैजएक मालूम नहीं है निकलवाई थी तो उसे इसाब से ग्यारा अगस्ता आए अगस्त निससो सतानव है गलत है आपकी आपकी नो अगस्त निससो सतानव है कि नहीं नहीं है माता कैलासी ने आपको जनम दिया है और तुक्का की बात यह है मा कैलासी और पिता कैलास हां सिव पार वतली कैलास चन्दं? कैलास चन्द और कैलास देवी है गर में आपस में मनों में मतवेद होता आपके गर में हाँ जी घर में सब परिशान रहते हैं हाँ जी घरवाली से भी जगड़ा होता है कभी कभी होता है कविता से यहां भी तो लड़की आई हो नहीं यहां रहां से कविता नामे है हाँ जी आप कल्यान के पूते हैं क्या? हाँ जी ना तुम पड़्ची बदले ना पड़्ची पे लखवावे हम तो सीधे सीधे याते बात करें कभी मिले तो नहीं पहले हैं? नहीं साँ इंट्रोड़्चन तो नहीं किया? नहीं नुदे दोई नर्मदा नर्मदा मैया के नाती अरे नाती बोले हमारी हाँ जो बेटा का बेटा है तो नर्मदा तो मारी दादी है गए इसका जाप करो आपको संतुष्टी मिली नहीं मिली? अरे बया सही बताईएं? बिल्कुल सही पूच के लिए बता दिया अरे बैठी इसे पांच मेट एक मेट यह बी निकाल देते हैं कहीं आप से पूच लिया हमने कहीं? माइक में बताईएं? कुछ नहीं पूचाएं? कोई पैसा वेसा लिए दे के लिए? नहीं नहीं क्या? नहीं माराज बिल्कुल नहीं पक्का? जुट तो नहीं पुलते हैं? क्या नाम है आपका? कुझ बेयारी हाँ खोश है हमने आप बिल्कुल खोश है यह ग्यारहसो नवासी नममर क्यारहसो नवासी नममर अच्छा बाई सुन्दर सिंग माश्टर जी पता रहे है बहुत बहुत आशीरवाद आगे भी नममर क्यारहसो नवासी नहीं है नहीं है या नहीं है जल्दी बोलो ग्यारहसो तेहतर नममर ग्यारहसो तेहतर जल्दी ग्यारहसो बहतर ग्यारहसो बहतर हो गयां? ग्यारहसो बहतर जल्दी किया करूबें ग्यारहसो सतानवे ग्यारेसो सतानवे ग्यारेसो सतानवे ग्यारेसो पिचत्तर कलू लेगे तुम दुमाल आगे लाला पांच ठीक आप ठीक समय से आया करू आप बात इस दाल की और इस पुरुसकार की नहीं है बात नद्धन की है बात आपके भागे की है आप उपने भागे की अजमाइस करो हाँ अबिव दो है yet हरी लाम कह से था हरी लाम कह सी कर दो, लुग कर दो, आखार सकार्ण कर दो, लुग जए पॉडियर। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो